भारत का अतीत बहुत गोरव शाली रहा है साप्रथमा संस्कृति ही विश्वारा एक और विश्वारा गोरव शाली संस्कृतिक अतीत है इन करोड़ वर्षों में हमें बहुत उचाईया देखी है भारत का संस्कृतिक, आज्यात्मिक, धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनेतिक, उतकर्ष, पूड़े विश्व में सबसे उचा था, महाम था, भारत एक आजर्च राष्ट रहा सबसे पहले मानविय सिष्टिक की उत्पति, यहीं हिमाले एक शित्र से हुई है और दुनिया में सबसे पहले जान का आलोग भी भारत से ही उत्पन हुआ, जान का प्रतम आलोग इसी देश से उत्पन हुआ, लेकिन इस गर्व के साथ-साथ कुछ ऐसे गहरे दर्द भी हैं हमारे अतीत में, जिसके कान से आज यह भारत की दुर्द शाथ हमें अपने आँखों से देखने को मिलती हैं, भारत के सामने बहुत चनोती हैं, त्रारों तरफ गंदगी, गरीबी, भूख, अभाव, असिक्षा, बेरुजगारी, दिन संक्या की बेहताशा, विद्धी, दरिद्रिदा, यह सब, हमें अंदर तक आहत करती हैं, जो बेस दुनिया का सिरमोर रहा, आखिर उसकी, यह देनिय दशा क्यों? दो देश दुनिया की सबसे बड़े महाशक्त रहा आर्थिक दृष्टे से अध्यात्मिक दृष्टे से सांसकृ दृष्टे से राजनतिक दृष्टे से उस देश की ये दूर्दसा, ये देनी आवस्था है उस देश में बीमानी उस देश में भश्टाचार उस देश में दुराचार वगिचार हिंसा, नकसरवाद चार तरब चलूती हमों भाई खड़िये पूरी दुनिया में आज हमारा वो सम्मान नहीं है जो होना चाहिए थे जो अतीच में हमारा सम्मान था पूरी दुनिया में यह जो आज हमारे सामने जो परिस्थिती है इसकी बीज बहुत पहले बोई गए थे देखो कुछ चीजों का परिणाम तुरंत मिलता है जैसे अभी नीम की पत्ते खाओ करबा हो जाता है एक दम मूँ नीम का पेड़ तयार होने में वक्त लगता है अभी आम खाओ मूँ मीठा हो जाता है तुरंत लेकिन उसके लिए आम का पेड़ तयार होने में वक्त लगता है ये तो अच्छे परिणामों की मैं बात कर रहा हूं खराब परिणाम बे कुछ तुरंत आते हैं कुछ देर से आते हैं आज हम जहां खड़े हैं इस दुर्दशा के इस देनी अवस्था के इस गरीबी भूख अभाव के बीज वर्षों पहले बोदिये गए थी सद्यों पहले बोदिये गए थी भारत ने हमारे पुर्वजों ने बहुत कुछ अच्छा भी किया और उसी के काण से आज अच्छाई सच्चाई और जो हमारे देश में संपत्ती संस्कृती जो कुछ बचीवी है उसके पेशे बहुत बड़ा पुर्शाथ हमारे महापुर्शों का राए लेकिन जो आज हमारी दुर्दशा इसके पीछे है कुछ हमारे पुर्वजम भूले भी की हैं गल्तियां भी की है और इदिहास इसलिए होता है कि उन भूलों से उन गल्तियों से हम सबक सीखें कि दुवारा से उनको ना दो रहा है कुछ भूले हमने हजारों वर्श पहले की अब ये लाखों वर्श पहले की अलग अलग काल खंड में हमने अलग अलग भूले की कुछ राजने तिक भूलती है हमारी कुछ आर्थिक भूले की हमने कुछ सामाजिक भूले थी हमारी कुछ भार्विक भूले थी हमारी और कुछ राजने तिक भूले है गलतिया और उन राजने तिक गल्तियों का और राजने तिक भूलों का पर लाम हमाज सक भोग रहे हैं कश्मीर की समस्या यह अमरी राजने तिक भूल है और कुछ भी नहीं है तेला आसमान सरोवर आज अमरे परसमी नहीं है तो कुछ भी नहीं एक राजने तिक भूल है देज से खंड खंड हुआ, खंड भारत, जो अफगारिस्तान से ले करके वरमातत, और इधर टिबबत से लेकरके, और श्रंकात तक, जो अखंड भारत था, यह तूटा, बटा, यह राजनेतिक भूरत थी है हमारे पुर्वजि़ों की, इसमें भी जो राजनेतिक लोग ते, जिनके हाथों में देश का नित्रत तो था उनके काड़ से ये भारत में चारों तरफ हमारे जो बड़ोसी देश जिनको हम बोलते हैं वो हमारे लिए आज हर दिन चुनोती बनते हैं हर दिन हमारे लिए खत्रा बने रहते हैं हमारे देश के लागरिकों के लिए चाहे अफगानिस्तान हो चाहे पाकिस्तान हो चाहे वर्मा हो चाहे बंगलादेश हो चाहे चीन हो चाहे श्लंका चारों तरफ से हमारे यह जो देश है यह आज हमारे लिए चुनूते बने वे खत्रा बने वे और यह बेज हमारे ही कुछ पुर्वजों के द्वारा बोए वे उनकी राजनेतिक गल्तियों से राजनेतिक भूलों से उनकी ठीक समय पर सही नवना न करने के काड़ से गलत नवना लिये गई राजनेतिक भूल आजाद होने के बाद मैं हमने एक और भूल कर दी 15 अगस निस से 47 को राखों लोगों की बलिदान से उनके शहादत से जो हमें आजादी मिली उस समय भी हमने भूल कर दी जैसे अंग्रेश चला रहे थी वैसी देश को चलने लग गए फिर आजादी किस बात की खाली चेहे बदल गए हमने सिक्षा व्यवस्था को नहीं बदला जैसे किसा व्यवस्था को नहीं बदला अर्थ व्यवस्था को नहीं बदला हमने देश की क्रिश्थी व्यवस्था को नहीं बदला हमने देश की राजनेतिक व्यवस्था को नहीं बदला प्रसास देशने की व्यवस्था को नहीं बदला सही नहीं नहीं किया गए भाशा को लेकर कि हमने भूले की सिक्षा बवस्था को लेकर कि भूले की बहुत भूले हुई है बहुत गलतिया हुई है इससे पहले जाएं तो संधिया करके हमने भूले की अच्छी संधिया होनी चाहिए लेकिन हमने विदेशियों के दबाओं में आकर की संधियां की इस्ट इंडिया कंपनी से हमने संधिय कर ली उससे दिश पराधिंता के द्वार हमने खोल दिये राजनेतिक भूले की विदेश आकरंताओं के साथ हमने भूले की पिस उराज चोहान जो देश का अंतिम शक्रवर्थी समराथ मुहमद गोरी को तोदे बार पराजित किया छोड़ दिया हर बार अरे शत्रू आतताई देश का दुस्मन उसको कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए उसको तो भगवान के आम हिज़ देना चाहिए और भूले आज भी हम कर रहे हैं जो देश के दुस्मन हैं उनको हम आज भी जिनको फारसी पर लटका देना चाहिए था उनको हम अपनी जेलों में बिठा करके खेर पूरी खिला रहे हैं बिर्याने खिला रहे हैं क्या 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 कर रहे हैं भारत के राजनेतिक सामराज्य का अंतु हुआ उसमें राजनेतिक भूले थी हैं भारत के आर्थिक सामराज्य का अंतु हुआ भारत के आर्थिक सामराज्य का अंतु हुआ रे बोले ये तो कुछ नहीं माया तो आनी जानी है ये तो हाथ का मेल है हमने माया की निंदा की जगत की निंदा की सब धन और दौलत विदेशे लोट लोट करके लेके गए रोबर्ट कराई अकेले की बात हम सुनते है कि उसने यूसुप बड़े पाने के जाज सोने चांदी हीरे जवारात के भर करके लोट दे रहे और हम बैठे बैठे देखते रहे हमारे मंदिर लुट गए हमारे धर्मस्तान लुट गए हमारा धन लुट गया हमारी दोलत लुट गई सब कुस होता रहा है और हमान हो करके बैठे रहे मुझे क्या सारा देश का वैभ हो लुट गया आर्थिक भूल सुस्कृतिक भूल अध्यात्मिक भूल हमने अध्यात्मिकता को दरीदरता मान लिया पलाइन को ही सन्यास मान लिया आज हम कर्म कर रहे हैं मुझे ही रहे प्रश्य करते हैं बाबा आप आईरवीद की समृद्धी क्यों कर रहे हो बाबा आप जो है देश को क्यों जगा रहे हो आप देश के जो जलंत प्रश्रा है उनके उपर आप बात क्यों कहते हो हम इनके क्यों रखो यह तो मेरा सन्यास है एक सन्या से ही देशित की बात नहीं करेगा तो और करेगा कौन बात बड़ी बड़ी हमने भूलेगी इसाप पूरु से हम जब देखते हैं इसाप के पशाट यहाँ पर सिकंदर आया इसको पूरु ने पराजित कर दिया फिर भी पराजित करने के बाज भी छोड़ दिया जिन्दा ही जाओ कितना पराक्रमी राजा था अशूद लेकिन बाद में उसने भी हिंसा का ऐसा आलाप आलापनसरू किया कि जो हिंसा शत्रू को पराजित करने के लिए थी आततायों को असरों का संघार करने के लिए हुआ करते थी आततायी का अंत करना अप्राधी का दुराचारी वेविचारी का अंत करना ये हिंसा नहीं है हिंसा ही है वेदों में आज याई इसके लिए उठो विरो जागो आततायों का अंत करो ये वेद कादिस है वैदी की हिंसा हिंसा ना बहुती हमने अपना राज धर्म भुला दिया राष्ट धर्म भुला दिया भगवान श्यक्षण की नीती को बुला दिया योगिश भगवान श्यक्षण की नीती एजो अपराधिये अतताई हैं जो दुर्वाचारी हैं वे बिचारी हैं जो मानवता के शत्रु हैं वो لمपट हैं उनका किसी भी नीती से उनका अंत करना चाहिए बस यही धर्म है बहुत हमसे गलतियां होते रहे भूले होते रहे इसी संदर्म में आपका मर्ग दर्शन करने के लिए क्या क्या हमने भूले की क्या क्या हमने गलतियां की क्या क्या हमने गलत नणे लिए जिसके कान से आज भारत की यह देनी अतशा बनी है दुर्दशा हुई है इस संदर्म में व्याक्यान देने के लिए भहराजीव जी जो वर्षनों से इतिहास का अध्यन कर रहे हैं और पूरा जीवन जेनों ने इस भारत साभिमान की इस विराट यह जी में समर्पित किया है मैं उनको आमंद्रित करता हूँ आज की सुद्बोधन के लिए परंपुजनिये स्वामी जी सभी सम्माननी बहनों भाईयो आज मैं आपसे संबाद करूँगा भारत देश की उन भूलों के बारे में जिनके करने पर हमने बहुत कुछ खोया अपने देश का एक किसी कवी ने कहा है लहमों में खता की थी सदियों में सजा पाई मаже भूल कोई होती है वो किसी छण विशेश पर होती है लेकिन उसकी सजा पूरे के पूरी सब्विताव पूरी संस्कृति और पूरे समाज को सदियों तक भूगतनी पड़ती है सेक्डों सालों तक वो सजा हम बुगतते रहते हैं छोटी सी एक भूल किसी छड में हमसे हो जाती है तो भारत देश के इतिहास में आजादी के पिछले 63 वर्षों में क्या-क्या ऐसी बड़ी भूले हुई है जिनकी सजा हमारा पूरा समाज और देश अभी तक पा रहा है और आजादी के पहले हमसे ऐसी क्या भूले हुई है जिनकी सजा अभी तक हमारे देश और समाज को मिल रही है ये दो हिस्सों में मेरे व्याख्यान को विभाजित करूँगा व्याक्यान का प्रथम भाग होगा आजादी के बाद हमसे जो भूले हुई पिछले 63 वर्षों में और व्याक्यान का दूसरा और अंतिम हिस्सा होगा आजादी के पूर्व हमसे जो भूले हुई मैंने इसमें जो कालखंड लिया है जो समय लिया है वो आज से लेकर लगबग पिछले ढ़ाई सो वर्षों तक का है तटस्त रूप से निश्पक्ष रूप से हम सब उन भूलों के बारे में गंबीरता से चिंतन करें और आने वाले समय में भारत स्वाबिमान के अभयान में जब हम लगें और एक संगठन के रूप में हम काम करें तो इस बात का हम हमेशा ध्यान रखें कि जो भूलें हमारे पूरवजों ने कर दी पुर्खों ने कर दी वो भूलें हमें हमारे संगठन में नहीं दोरानी है क्योंकि भूलों को दोराया नहीं जाता भूलों को जो दोराते हैं वो अपना इतिहास नहीं बना सकते उनका कोई भविश्य नहीं हो सकता वो बरतमान में ही दफन हो जाते है दुनिया में सबसे अच्छी सब्विताएं वो मानी जाती है जो अपनी भूलों का सुधार करती चली जाती है और दुनिया में वही सब्विताएं जीवन्त मानी जाती है जो अपनी भूलों का सुधार समय के अनुसार करती रहती है तो भारत की सब्विता के बारे में हम मानते हैं कि ये बहुत पुरानी सब्विता है और शायद इस समय दुनिया में सबसे पुरानी जीवित सब्विता है भारत के बाद की बहुत सारी सब्विता आई और चली गई लेकिन भारतिय सबिता अभी तक जीवित है पूरी दुनिया में तो शायद इसलिए कि समय के साम हमने भूलों का परिशकार करना सीखा है तो भविश्य में भी हम इन भूलों का परिशकार अपने जीवन में और समाज में कर पाएंगे इस द्रश्टी से थोड़ी सी बाते में रख पाऊंगा क्योंकि भूलें तो बहुत हैं लेकिन जिन भूलों ने हमारा पूरा इतिहास बदल दिया हमारा भूगोल बदल दिया हमारी सबिता हमारी संस्कृती को पूरे गहरे तक मत डाला जिन भूलों ने हमारी अर्थ व्यवस्था को पूरी तरह से चौपट कर दिया जिन भूलों के कारण देश के टुकड़े हो गए ऐसी कुछ गंबीर भूलों की तरफ आपका ध्याना करशित करूंगा आजादी के पिछले 63 वर्षों में सबसे बड़ी और सबसे पहली भूल जो हमसे हुई वो यह कि जब हम 15 अगस 1947 को आजाद हुए तो उससे एक दिन पहले हमने भारत का बटवारा सुईकार कर लिया यह हमारी बहुत बड़ी राजनेत एक भूल थी जो आज सारी दुनिया के विशेशग्यों के द्वारा कही जा रही है कि भारत ने अगर अपना बटवारा सुईकार नहीं किया होता तो आज का भारत दुनिया में कुछ और होता लेकिन 14 अगस 1947 को हमने भारत से अलग एक पाकिस्तान देश बनना मनजूर करा लिया या हमने सुईकार कर लिया कि पाकिस्तान नाम का एक देश इस देश की जमीन पर बन जाएगा ये हमारी बहुत बड़ी भूल साबित हुई है पिछले 63 वर्शों में आपके मन में सवाल आया कि ये भूल किस्से हुई हमारे देश के लोगों ने पाकिस्तान को सुईकार किया या हमारे देश के नेताओं ने पाकिस्तान बनवा दिया लोगों की बात अगर मैं करूँ आपसे तो 1937 से भारत में एक राजनेतिक पार्टी बनी मुहम्मद अली जिन्ना उसके अध्यक्ष हुआ करते थे और उस राजनेतिक पार्टी ने भारत देश में पाकिस्तान की मांग करना शुरू किया लेकिन आपको सुनकर ये हैरानी होगी कि मुहम्मद अली जिन्ना अपनी पार्टी की तरफ से जो मांग कर रहे थे कि हमें पाकिस्तान नाम का अलग देश चाहिए धर्म के आधार पर संप्रदाई के आधार पर हमें एक अलग देश चाहिए मुस्लिम संप्रदाई को एक अलग देश चाहिए या मुस्लिम सब्विता को एक अलग देश चाहिए इस मांग को भारत के मुसल्मानों ने कभी भी समर्थन नहीं दिया भारत के मुसल्मानों की इस बात के लिए तारीफ करनी पड़ेगी कि जिन्ना के द्वारा की गई इस मांग को भारत के मुसल्मानों ने कभी भी समर्थन नहीं दिया भारत के मुसल्मानों ने कभी भी पाकिस्तान की मांग को मन्जूर नहीं किया तो आप बोलेंगे फिर जिन्ना कैसे सफल हो गया और जिन्ना की राजने तेक पार्टी कैसे सफल हो गई पाकिस्तान बनवाने में भारत के मुसल्मानों ने जिन्ना का समर्थन नहीं किया मैं आपको बहुत विनम्रता पूर्वक एक दो ऐसी घटना है सुनाना चाहता हूं कि भारत के मुसल्मानों का जिन्ना के प्रती कैसा रवया था कई बार जिन्ना मुसल्मानों के बीच में व्याख्यान देने जाता था और मुसल्मानों को इस बात के लिए उकसाता था कि तुमको अलग पाकिस्तान लेना चाहिए तुमको अलग देश बनाना चाहिए सब तरह का विश वो लोगों के मन में भरता था तो कई सभाओं में जिन्ना का स्वागत जूतों की महला के साथ होता था लोग गुसे में आते थे एक सभा में तो उसको लाहूर की एक सभा थी जिसके बहुत सारे दस्तावेज उपलब्द है जिन्ना को जूतों की महला डाल दी लोगों ने गले में और कहा भाग जाओ यहां से हमें पाकिस्तान नहीं चाहिए हमें तो इसी भारत में रहना है हमें अलग देश नहीं चाहिए क्योंकि अलग देश होकर हमारा अस्तित तो खत्रे में पड़ जाएगा जो मुस्लिम दूसरे नेता हुआ करते थे वो ये कहा करते थे कि अगर अलग पाकिस्तान बना तो एक तरफ तो भारत है ही हमेशा और दूसरी तरफ चीन बैठा है इतना ताकतवर देश कभी भी पाकिस्तान को खतम करा देगा इसलिए जो जो जिम्मेदार और समझदार मुस्लिम नेता थे इस देश में जैसे मौलाना अबुलकला माजाद थे और इनके बहुत सारे सहयोगी मुस्लिम नेता थे बदरुदीन तयब जी करके एक बहुत बड़े मुस्लिम नेता थे फिरोशा करके एक बड़े मुस्लिम नेता हुए इस देश में ऐसे बहुत समझदार मुस्लिम नेता कहा करते थे कि पाकिस्तान अगर बना तो ना सुखी होगा ना समरुद शाली होगा ना संपत्ति शाली होगा उल्टा हमेशा दो देशों के बीच में फसा रहेगा और चक्की में घुनकी तरह से पिस्ता रहेगा एक तरफ चीन बैठा है दूसरी तरफ भारत तो है ही इसलिए जादा समझदार मुस्लिम नेता मानते नहीं थे जिन्ना की बात को फिर आप बोलेंगे फिर जिन्ना ऐसे आगे कैसे बढ़ गया वास्तविक्ता ये थी कि जिन्ना की ये जो मांग थी पाकिस्तान बनना चाहिए इसको अंग्रेजों का भरपूर समर्थन था और वास्तविक्ता जो मैं कहना चाहता हूँ आपसे जो एतिहासिक दस्तावेज हैं वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान जिन्ना को नहीं चाहिए था पाकिस्तान अंग्रेजों को चाहिए था अंग्रेजों की ये कुटिल नीती थी उनकी ये कूट नीती थी या उनकी ये दुर नीती थी कि वो भारत को तोड़ कर यहां से छोड़ कर जाए अंग्रेजों का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे पिछले 500 वर्षों का दुनिया के लगबग 71 देशों को उन्होंने गुलाम बनाया पिछले 500 वर्षों में Australia उनका गुलाम हुआ, New Zealand उनका गुलाम हुआ, Singapore उनका गुलाम हुआ, Hong Kong, Taiwan को अंग्रेजों ने गुलाम बनाया भारत के पड़ोसी बहुत सारे देश, इंडोनेशिया, मलेशिया अंग्रेजों की गुलामी में गए फीन भी गुलाम रहा काफी दिनों तक अंग्रेजों का, जापान को अंग्रेजों ने गुलाम बनाया दुनिया के ऐसे 71 देशों में, अमेरिका, कनाडा भी अंग्रेजों के गुलाम रहे हैं ऐसे 71 देशों में जहां जहां अंग्रेजों ने अपना सामराज इस्थापित किया था उन सभी देशों को छोड़ने से पहले अंग्रेजों ने उनका बटवारा किया था अफ्रीका का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे तो अफ्रीका में अंग्रेजों ने साड़े चार सो वर्षों की गुलामी लाई थी या साड़े चार सो वर्षों तक अफ्रीका में अंग्रेजों का सामराजी चला था और अफरीका के एक-एक देश को सीधी सरल रेखा में उन्होंने बाट दिया अगर आप थोड़ा सा विश्व के मानचित्र का अध्यन करेंगे तो अफरीका का नक्षा अगर आप देखेंगे तो अफरीका के जो देश हैं जैसे नाइजीरिया है जैसे सोमा लिया है, जैसे एथियोपिया है, जैसे जिंबाब्बे है ऐसे अफरीका के छोटे बड़े देशों को आप देखेंगे नक्षे में तो सभी देशों की सीमा रेखा हैं, एक सरल रेखा है, स्ट्रेट लाइन है कोई देश चौकोर है कोई तिकोना है कोई चनपंचकोनी है कोई शटकोनी है इस तरह से देशों को काटा है मैं आपको जो कहना चाहता हूँ वो ये कि देश की सीमाए कभी भी सीधी सरल रेखा नहीं होती देश की सीमाए टेडी मेडी रेखा होती है बल्लब भाई पटेल जैसा लहोपुरुश हम को बेज दिया उसी समय में और उनकी दूर दरश्टी थी उन्होंने अंग्रेजों की चाल को काम्याब नहीं होने दिया वरना अंग्रेज तो भारत के पांच सो पैसे टुकड़े करना चाहते थे और भारत को वो ऐसे ही बांचने की योजना लेके आए थे जैसे अफरीका को उन्होंने बाटा तो अफरीका के देशों के बारे में आप ध्यान से देखेंगे सभी देशों की सीमाएं स्ट्रेट लाइन में हैं सीधी सरल रेखा है ऐसे माटा है अंग्रेजों ने मन मानी से मन मरजी से तो अंग्रेजों की योजना थी जैसे अफरीका में उन्होंने किया कि देश को छोड़ा तो बटवारा कराया उस देश का खंड खंड तोड़ा उस पूरे अफरीका के लोगों को वैसे ही उनकी योजना भारत के लिए थी कि भारत को वो छोडेंगे तो एक देश नहीं रहने देंगे उसको खंड-Kंड तोडेंगे तो उन्होंने क्या किया भारत में पांचसो पैसट रियासते हुआ करती थी उनके राजा हुआ करते थे उनको भड़काना शुरू किया उकसाना शुरू किया और हर एक राजा को अंग्रेज ये कहा करते थे प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से कि आप चाहो तो भारत से अलग हो सकते हो और ज्यादा तर राजा ये कहा करते थे नहीं हमको तो बारत में विला होना है बारत में मिलना है तो फिर अंग्रेज उनको और चिड़ाने के लिए कहते थे कि फिर आपकी मरजी भविश्व में आपका क्या होगा हम नहीं जानते तो इस तरह से राजाओं को भड़का कर राजकुमारों को भड़का कर उनकी योजना थी कि वो भारत को 565 टुकड़ों में तोड़ें लेकिन उनकी योजना कामयाब नहीं हो पाई क्योंकि उनकी योजना को नाकामियाब करने के लिए सरदार बल्लब भाई पटेल ने रात दिन एक कर दिया था और जी जान लगा दिया था इसलिए भारत की अधिकांश रियासतें तीन को छोड़कर एक रियासत थी जम्मू काश्मीर एक रियासत थी उसका नाम था जूनागर जो गुजरात में हैं समुद्र के किनारे हैं और एक रियासत थी हैदराबाद ये तीन रियासतों को छोड़कर पांच सो बासट रियासतो उने अंग्रेजों की किसी बात को नहीं माना था और उन्होंने संकल्प्लिया था कि भारत की आजढ़ी के साथ हम भारत में ही रहेंगे भारत में ही विले होंगे हमारा भारत से अलग कोई अस्तितु नहीं है तो अंग्रेजों की चाल कामियाब नहीं हुई 562 रियासतों ने भारत में मिलने का फैसला किया था और वो विले हो गए तीन रियासतें अंग्रेजों की चाल में फसी थी जम्मू काश्मीर फसा हैदराबाद फसा और जुनागण फसा इन तीन रियासतों को अंग्रेजों ने भड़का रखा था कि आप भारत में मिलोगे तो कोई फाइदा नहीं है आप भारत से अलग हो जाओ एक नया राष्ट बनाओ तो जम्मू काश्वीर में ये मांग शुरू हुई थी कि हम भारत से अलग एक नया राष्ट बनाएंगे इसी तरह जुनागर का जो राजा था वो मुसल्मान था उसने ये कहना शुरू किया था कि हम तो पाकिस्तान में जाके मिलेंगे और हैदराबाद का जो निजाम था वो भी ऐसी बातें करता था वो कहता था या तो मैं स्वतंत रहूं नहीं तो मैं पाकिस्तान में जाऊं भारत में तो नहीं मिलूंगा लेकिन सरदार पटेल की होशियारी ने और सरदार पटेल की बुद्धिमत्ता ने इन तीनों राज्यों को थोड़े समय के बाद फिर से भारत में मिला लिया था अंग्रेजों का साशन खतम होने के बाद ये तीनों रियासते भारत में आकर मिली ये एक कहानी है जो हमारी समझ अंग्रेजों के बारे में बनाने के लिए जानने के लिए आवश्यक्ता है दूसरी एक कहानी कि जब अंग्रेजों को ये समझ में आने लगा कि जादतर भारत की रियासतें अलग नहीं हो रही है वो सब भारत में ही मिलने को तयार हैं तब उन्होंने जिन्ना को अपनी मोहरा बनाकर अपनी गुटी बनाकर खेलना शुरू किया जिन्ना को अंग्रेजों ने एक पैदे की तरह से इस्तेमाल किया शतरंज का जो खेल होता है ना उसमें कुछ पैदे होते हैं वैसे ही जिन्ना अंग्रेजों का प्यादा बना और जिन्ना के पीछे अंग्रेज तब से लगे हुए थे जब मुहम्मद अली जिन्ना लंदन में वकालत पढ़ने के लिए गया था बैरिस्टर हुआ था वो लंदन से उसने पढ़ाई की थी तब से अंग्रेजों ने जिन्ना को देख रखा था और जब वो भारत लोटा तो सब तरह का सहयोग करके जिन्ना की एक पार्टी खड़ी की जिसका नाम मुस्लिम लीग पढ़ा ये मुस्लिम लीग को बनाने के लिए सारा पैसा अंग्रेजों ने दिया जिन्ना को और ना सिर्फ पैसा दिया बलकि अंग्रेजों ने अपने अखवारों में मुस्लिम लीग के बारे में चर्चा और बखान करवाना शुरू किया अंग्रेजों के जो अखवार निकला करते थे इस भारत देश में जिन्ना की पार्टी के बारे में खूब बड़ी बड़ी खबरें चपती थी ठोटा सा कोई कारीकर्म जिन्ना की पार्टी करे तो अंग्रेजों के अक्वार में मुख प्रष्ट पर उसका समाचार छपता था और इस तरह से जिन्ना को हवा बरी अंग्रेजों ने और धीरे धीरे तैयार किया कि तुम तो अलग देश मांगो पाकिस्तान भारत में रहने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं है और इस तरह से जिन्ना ने पाकिस्तान की मांग करना शुरू किया लेकिन भला हो भारत के मुसल्मानों का उन्होंने जिन्ना का समर्थन नहीं किया फिर धीरे धीरे अंग्रेजों ने कुछ मुसल्मानों को बंगाल के कुछ मुसल्मानों को और खासकर बिहार के कुछ मुसल्मानों को जो जिन्ना के साथ थे पैसे देकर, फंड देकर, रिश्वट देकर, लालच देकर, घूस देकर तैयार करवाना शूरू किया, कि तुम भी पाकिस्तान माँगो तो बंगाल में एक नेता निकल आया उसका नाम था सोहरा वर्दी और वो जिन्ना के साथ मिलके एक दूसरा नेता बना जिसने का मुझे पाकिस्तान चाहिए हमें पाकिस्तान चाहिए हमें संप्रदाई के आधार पर बटवारा चाहिए तो इस तरह से पाकिस्तान की मांग 1937 के बाद इस देश में खड़ी की गई अंग्रेजों की पूरी ताकत उसमें लगी पैसा लगा उनकी शक्ती लगी उनकी अकल लगी उनकी बुद्धी लगी और इस तरह से ये बाद बढ़ती चली गई बाद में क्या हुआ 1942 में अंग्रेजों ने दूसरे विश्युद में जब उनकी बहुत बुरी हालत हो गई दूसरा विश्युद 1949 से शुरू हो गया था और जर्मनी ने अंग्रेजों की कमर तोड़ दी थी उस समय जर्मनी का जो हिटलर था उसने अंग्रेजों को इतना मारा था इतना पीटा था कि हाल खराब हो गया था इनका बम गिराए थे इतने पूरे इंग्लेंड पर कि लाखों लोग मर गए थे और यूरोप के और देश जो अंग्रेजों को मदद कर रहे थे वो भी पिट गए थे तो अंग्रेजों की 1942 तक हालत बहुत खराब हो गई तो अंग्रेजों ने परोक शुरूप से ये कहना शुरू कर दिया कि शायद अब भारत में वो जादा दिन नहीं रह पाएंगे या भारत में जादा साशन नहीं कर पाएंगे और 1945 में जब दूसरा विशुद खतम हो गया और अंग्रेजों की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से द्वस्थ हो गई तब तो अंग्रेजों ने खुल कर कहना शुरू कर दिया कि अब भारत छोड़ कर वो चले जाएंगे और 1946 में बाकाइदा उसकी गोशना हो गई और 1947 में 15 अगस्त को वो चले गई लेकिन जब 42 से अंग्रेजों का ये मन बन गया कि उनको भारत से चले जाना है छोड़ देना है तो उन्होंने भारत के नेताओं से बिना बताये हुए ट्रांसफर ओफ पौवर की बात करना शुरू किया और उन नेताओं में बहुत महत्तुपुन उनके लिए जिन्ना था और जिन्ना को फिर से उन्होंने यही बात समझाना कि अलग पाकिस्तान ले लो अलग देश ले लो तुम परदान मंत्री हो जाओगे तुम ऐसे हो जाओगे और ये सब चलना हो गया और आगे ये बढ़ता चला गया अंत में ये हुआ महात्मा गांदी एक बड़े नेता थे उस समय आजादी के अंदोलन के उन्होंने एक संकल प्ले रखा था वो ये कि भारत का बटवारा होगा नहीं किसी भी कीमत पर और महात्मा गांदी ने पूरे देश में ये ऐलान कर दिया था कि भारत बटेगा नहीं भारत एक रहेगा अखंड रहेगा अगर भारत का बटवारा कोई करना चाहता है तो उसको दिन में सपने देखना बंद कर देना चाहिए मैं होने नहीं दूँगा और एक दिन तो इतनी कठोर बात कही उन्होंने कि भारत का बटवारा बाद में होगा पहले मैं मरूंगा और मेरी लाश पे भारत का बटवारा होगा तो गांदी जी ने ये एलान कर रखा था और आपको शायद मालूम है ये बात कि भारत के करोणो नागरिक गांदी जी के साथ थे तो करोना लोग भी गांदी जी के संकल्प के साथ थे हिंदू हों, मुसल्मान हों सब लोग गांदी जी के साथ कहते थे कि हमें भी भारत का बटवारा नहीं कराना है तो माउंट बेटन नाम का एक आदिमी भेजा गया इंग्लेंड से और उसको इसलिए भेजा गया कि वो जाकर भारत का बटवारा कराने में मदद करे और माउंट बेटन को भारत में अंग्रेजों का आखरी वोईसराई माना जाता है आखरी गवर्न जर्रेनल माना जाता है उसने आके जो गोटियां बिचाई उसके आधार पर भारत के बटवारे की प्रश्ट भूमी तयार हुई उसने क्या किया जिन्ना को और ज्यादा राजनेतिक महत्वा कांच्छा से प्रेरित कराके एकदम से पक्का खड़ा कर दिया कि हमको तो पाकिस्तान नहीं चाहिए तो बाचीत शुरू हुई और उस बाचीत में जो अंदर के दस्तावेज है जो मैं आज आप से कहना चाहता हूं वो ये कि जिन्ना एक बार महत्मा गांधी से मिलने गया महत्मा गांधी ने जिन्ना को पूछा भाई तुमको क्या चाहिए कि पाकिस्तान चाहिए क्यों चाहिए मुझे प्रधानमंत्री होने का है अलग मुसल्मानों का देश बनाने का है तो मातमाद गांदी ने का कि भारत के मुसल्मान तो चाहते नहीं कि अलग पाकिस्तान बने वो तो तुम्हारे साथ है नहीं तो जिन्ना ने कहा कि नहीं मेरे साथ बहुत मुसल्मान है तो गांदी जी ने कहा कि देश में एक जन्मत संग्रे करा लो तो जिन्ना उस बात से पीछे हट गया फिर गांदी जी ने बड़े प्रेम से समझाते हुए कहा कि तुमको प्रधानमंत्री ही होना है न, तु भारत के हो जाओ, इस में क्या बुराई है, लेकिन देश तो एक रहे, देश तो नहीं तूटे, तो जिन्ना तुरण तयार हो गया, और गांदी जी को लगा कि इसकी यही कम्जोरी है, कि यह प्रधानमंत्री होना है इसको, अब जिन्ना ने जब ये मान लिया कि मैं प्रधान मंत्री हो जाओं तो उसने का फिर भारत नहीं बटवारा मुझे करना फिर भारत को नहीं तोड़ना माने प्रधान मंत्री पत चाहिए अब जिन्ना के सामने जो व्यक्ती थे प्रधान मंत्री पत के उम्मीदवार वो थे पंडि इसी छण विशेश पर हम एक मामूली सी भूल करते हैं और वो देश के लिए पूरा इतिहास बदल देती है जब नहरू जी के सामने ये बात आई कि जिन्ना प्रधान मंत्री बनने के लिए बात कर रहा है और वो देश का बटवारा नहीं चाहता तो गांदी जी ने संदेशा बिजवा दिया कि ठीक है जिन्ना को प्रधान मंत्री सुईकार कर लेने में कोई गलती नहीं है अगर देश तूटने से बचता है तो इसको प्रधान मंत्री सुईकार करने में कोई दिक्कत नहीं है नहरू जी ने एक बहुत कड़वा वाक्य कहा परम पूजनी स्वामी जी हम लोगों को बार बार ये कहते रहते और मैं इस बात को विशेश रूप से ध्यान से सुनता हूँ कि भाशा का प्रमाद नहीं होना चाहिए बोली में प्रमाद नहीं होना चाहिए और वो प्रमाद नहरू जी की बोली में आ गया नहरू जी ने पब्लिक एक स्टेटमेंट कर दिया पूरे देश की जनता के सामने उनका बयान आ गया कि मैं मुहम्मद अली जिन्ना को अपने कैबिनेट के मंत्री मंडल के चपरासी के रूप में भी नहीं देख सकता पंडित जवारलाल नहरू ने ये कह दिया कि मैं मुहम्मद अली जिन्ना को अपने मंत्री मंडल के चपरासी के रूप में भी नहीं देख सकता माने सीधी सी बात है कि मैं उनको अपने मंत्री मंडल का चपरासी नहीं बना सकता प्रधान मंत्री बनाना तो बहुत दूर की बात है और ये बात जिन्ना के दिल में तीर की तरह से चुप गई और जिन्ना ने फिर कहा कि अब तो मैं पाकिस्तान बना के ही रहूंगा चाहे जो हो जाए और यही अंग्रेज चाहते थे अंग्रेज और ने फिर उस मौके को लपक लिया और जिन्ना को थोड़ी और हवा दी और थोड़ा भड़का दिया और फिर उसने मारकाट शुरू करा दी एक डायरेक्ट एक्षन प्लैन शुरू हुआ था बंगाल में और जिन्ना के मुस्लिम लीग पार्टी के जो सदस्य हुआ करते थे उन्होंने तलवारे निकाल कर हिंदों का कतल आम शुरू कर दिया था बंगाल में और इस बयान के बाद सारी इस्थती और परिस्थती बदल गई महात्मा गांदी बहुत कोशिश करते रहे कि किसी तरह से बात बन जाए लेकिन वो बात नहीं बनी और जिन्ना उसके बाद फिर माना नही और गांदी जी को मिलने भी नहीं आया फिर उसने कहा कि पंडी जब आरला नहरू कहते हैं कि मैं उनके मंतरी मंडल का चपरासी बनने लाइक नहीं हूँ तब तो सवाली नहीं उठता अब तो मैं नया देश बना के ही रखूँगा और उसका प्रदान मंतरी बन के दिखाओंगा अच्छा जिन्ना का जो एक डाक्टर था जो उसका इलाज करता था उस डाक्टर ने कोई सूचनाएं लोगों को भिजवाई थी और कॉंग्रेस के कई बड़े नेताओं को ये जानकरी दी थी कि ये जिन्ना जादा दिन का महमान नहीं है इसको बोण्टी बी हो गई है ये दो चार चे महमाने जिन्दा रहेगा उसके बाद मर जाएगा इसको प्रदानमंतरी अगर बनाना है तो बन लेने दो देश तो एक रहेगा बटवारा नहीं होगा लेकिन किसी ने उस डॉक्टर की बात पर ध्यान नहीं दिया और अंत में फिर वो हुआ अंग्रेज तो तैयार बैठे थे तो अंग्रेजों ने अपनी संसद में एक कानून पास कर दिया जिसका नाम था Indian Independence Act और इस कानून की परिभाशा में ये तै किया गया कि इस कानून के पास होते ही भारत के दो हिस्से हो जाएंगे एक भारत रहेगा दूसरा पाकिस्तान हो जाएगा पाकिस्तान कहां कहां हो जाएगा उसकी सीमा तै कर दी अंग्रेजों ने और भारत कहां कहां रहेगा उसकी सीमा तै कर दी अंग्रेजों ने और इस तरह से ये बटवारा हो गया और आपको इतिहास की एक सच्चा ही बताना चाहता हूँ जो दर्द देती है दिल में वो ये कि पाकिस्तान मिलने के थोड़े महीने के बाद ही जिन्ना मर गया सच में मर गया और वो टीवी से मर गया उसको बोन टीवी थी तो बार बार उसके डॉक्टर की बात याद आती है कि उसका डॉक्टर ये कहा करता था कि ये पाच्छे महीने का महमाने इसको बन लेने दो प्रधान मंतरी बाकी तो फिर पूरा देश हमारा ही है लेकिन किसी ने उस डॉक्टर की बात को गंभीरता से नहीं लिया अगर ले लिया होता तो भारत की ये एतिहासिक गलती हमसे नहीं हुई होती और पाकिस्तान नम का देश अलग नहीं हुआ होता और ये भारत एक अखंड देश रहता अब उसके बाद क्या हुआ कि जिन्ना तो मर गया और मरने के बाद फिर पाकिस्तान का जो हाल हुआ वो आपकी आँखों के सामने है उसमें मैं विस्तार में नहीं जाना चाहता क्योंकि पाकिस्तान के आंतरिक मामले में मैं दखल नहीं देना चाहता लेकिन जितना मामला भारत से जुड़ा हुआ है वो ये है अब इस मामले का अंतिम जो वो निकला सच बन के सामने कि बटवारा हुआ भारत पाकिस्तान तो मुसल्मानों को पाकिस्तान जाना है और हिंदूओं को पाकिस्तान से भारत आना है बहुत सारे मुसल्मानों ने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया और बहुत सारे हिंदूओं न पाकिस्तान से भारत में आने को मना कर दिया तो फिर मारकाट शुरू हुई और सारी दुनिया का इतिहास इस बात का गवा है कि एक देश के दो टुकडे हुए तो इतने लाख लोगों की मारकाट कभी किसी देश में नहीं हुई जो भारत में हुई भारत और पाकिस्तान के बनने पर लाखों लोगों का कतले आम हुआ है उसके सही सही आंकड़े नहीं मिलते हैं पाकिस्तान के आने वाले और भारत से पाकिस्तान जाने वाले लाखों लोगों का कतले आम हुआ लाखों मा बेहन बेटियों की हिज़त सो में बेल गाडी में गोड़ा गाडी में खचर में लोग धेर के धेर इधर से उधर उधर से दर जाते थे किसी को अपना घर छोड़ना पड़े संपत्ती छोड़नी पड़े अपनी सब्विता अपनी संस्कृती छोड़नी पड़े और उजड़ कर दूसरी जगे जाकर रहन पड़े इसका दर्द वही बता सकता है जिसका उजाड हुआ है घर और भारत में ऐसे लाखों परिवार है शायद मैं कहूं तो अब कुछ करोड परिवार ऐसे होंगे जो उजड़ कर पाकिस्तान से भारत में आए और सब कुछ उन्होंने वहां छोड़ा था कुछ नहीं ला पाए और यहां लाकर शूनने से उन्होंने अपना जीवन शुरू किया और आज भगवान की करपा से वो शिखर तक भी पहुँचें प्रणाम है उनकी महनत को वंदन है उनकी महनत को कि पाकिस्तान से उजड़ कर आए कुछ हाथ में नहीं था आकेले आए किसी की पतनी चूट गई किसी की बहन चूट गई किसी की माँ चूट गई किसी का कुछ चूटा किसी का कुछ चूटा और किसी तरह से मारते पीटते भागते भूगते यहां आकर उन्होंने कहीं कहीं आशिया ने बनाए और आशिया ने बनाकर भारत देश को और अपनी इस मात्र भूम का दर्द उनके दिल में जो टीस मारता रहता है ये शायद कब जाएगा मालूम नहीं है ये हमारी एक बहुत बड़ी एतिहास एक भूल थी कुरसी के एक पद के लिए प्रदानमंत्री पद के लिए ऐसा सत्ता का समझोता नहीं हो सका जो सब को समावेश कर सके और उसी में ये और ये हमारे देश में एक बड़ा उन्होंने विश का बीज बो दिया अब ये विश का बीज ऐसा हमारे लिए मुश्किल बन गया है गले की फास बन गया है ना निगलते बनता है ना उगलते बनता है अब वो जो तीन राज भारत में मिलने को तैयार नहीं थे जम्मू इन तीनों राज्यों को भारत में मिलाने के लिए प्रयास किया जाए तो जूनागर राज्य को उन्होंने मिला लिया बाद में हैदराबाद भी भारत में मिल गया क्योंकि सरदार पटेल ने दोनों राजाओं को ये कहा था कि तुम पाकिस्तान जाना चाहते हो तो चले जाओ तुम्हारा राज्य पाकिस्तान नहीं जाएगा क्योंकि तुम्हारी जनता की इसके लिए अनुमती नहीं है हैदराबाद रियासत में सरदार बल्लब भाई पटेल ने एक आंतरिक सर्वेक्षन कराया था क्योंकि वो भारत के ग्रह मंतरी बन चुके थे उन्होंने एक आंतरिक सर्वेक्षन ये कराया था कि हैदराबाद रियासत में रहने वाले लोगों से पूछो वो क्या चाहते तो पता चला 97 प्रतिशत लोगों ने ये कहा कि हम तो भारत में ही रहना चाहते हैं हमारा पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है तो सरदार बल्लबाई पटेल को होसला बढ़ा उत्साह बढ़ा और उन्होंने हैदराबाद की निजाम को कहा कि तुमको जाना है तो चले जाओ ये राज्य तो भारत में ही रहेगा क्योंकि यहां के नागरिकों का कहना है कि हम भारत में रहना चाहते हैं और हैदराबाद का निजाम फिर तैयार नहीं हुआ तो एक दिन सरदार पटेल ने उनको संकेत में एक धमकी दी थी कि निजाम ये समझ लेना कि मैंने मेरे हातों में चूड़िया नहीं पहन रखी है जब तक मैं तुम्हें जहिल रहा हूँ तब तक जहिल रहा हूँ जिस दिन मेरे को ऐसा लगा कि अब सीमा खतम हो गई है जहिलने की तो दो चार घंटे ही लगेंगे भारत की एर फोर्स के जवान भारत की सेना के जवान तुमारे हैदराबाद में उतरेंगे और एक जटके में पूरा हैदराबाद भारत में मिल जाएगा और उसके समानां तर हैदराबाद रियासत में एक संग्राम चल रहा था पूरी रियासत को भारत में मिलाओ नागरिकों की तरफ से एक आंदोलन चल रहा था और इस आंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका थी आरी समाज के नेताओं की आरी समाज के नेता पूरे हैदराबाद रियासत में उस समय सक्रिय थे और भारत के कुछ समाजवादी नेता जैसे श्री राममनोहर लोहिया और उनकी एक बड़ी फाज ये सब इस बात के लिए सक्रिये थे कि हैधराबाद को भारत में मिलाना है तो हैधराबाद रियासत के गाओं गाओं में ये नेता घूम घूम कर प्रचार कर रहे थे और जनता को समझा रहे थे कि आपको पाकिस्तान नहीं जाना है भारत में रहना है तो उसका फल मिला था उस प्रचार का बहुत बड़ा फल मिला था जनता ने ये फैसला कर लिया था कि हम तो भारत में ही रहेंगे तो निजाम एक दिन फिर भाग गया भारत छोड़कर और भारत में पूरा हिदराबाद राज मिला लिया गया और इसी तरह से जूना गड़का हुआ जूना गड़का भी सारा का सारा राज इसी तरह से भारत में मिलाए गया अंत में जम्मू काश्मीर का मामला आया और जम्मू काश्मीर के मामले में हुआ ये था कि जम्मू काश्मीर के महराजा थे हरी सिंग उनके दिल में अंग्रेजों ने ये जोत जला दी अलग देश बनाना, अलग राष्ट बनाना, बफर स्टेट बनाना और वो इसी का गाना गाते रहते थे और अंग्रेजों कमन में था कि ये जम्मू कश्मीर तो अलग होई जाए जैसे पाकिस्तान अलग हुआ और अंग्रेज उस आग में घी डाल रहे थे उसी समय पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर पर हमला कर दिया और जैसे ही जम्मू कश्मीर पर हमला हुआ तो महराजा हरी सिंगे हाथ-पाउँ फूल गए उनके पूरी सेना नहीं थी जो पाकिस्तान के हमले का सामना कर सके और महराजा हरी सिंग को ये दिख गया कि अब तो पाकिस्तान की सेना जम्मू तक पहुँचने वाली है अब ज़्यादा दूर नहीं है और अब तो ये शिरिनगर भी गया जम्मू भी गया सब कुछ गया तो उनके दिल में था कि एक स्वतंत राष्ट बनेगा अब तो लगा कि ये पाकिस्तानी राष्ट बन जाएगा तो अंत में उन्होंने हतियार डाले और सरदार बल्लब भाई पटेल के पास अपने प्रदान मंतरी को भेजा और कहा कि अब आप हमें बचाओ तो सरदार बल्लब भाई पटेल ने मुसकराते हुए का कि हम क्यों बचाए आपको क्यों बचाए जम्मू कश्मीर तो भारत का अंग है नहीं और आप तो कहते हो कि हम स्वतंत्र देश बनाएंगे तो अपना स्वतंत्र देश बना लो हम आपको क्यों बचाएं तो जो प्रदान मंतरी था महराज हरी सिंग का बहुत होशया बहुत चतुर व्यक्ती था उसने का कि इस समय बहस करने का समय नहीं है बाद में हम तै कर लेंगे लेकिन ये पाकिस्तानियों से तो हमें बचाना है अपने राज्ज को तो सरदार पटिल ने का कि मैं मेरी सेना भेज सकता हूं और पाकिस्तानियों को हमारी सेना गाजर मूली की तरह से काट देगी लेकिन एक शर्त है तो शर्त क्या है शर्त ये है कि आप बिना किसी शर्त के भारत में मिलने का फैसला करो और एलान करो कि भारत में आपका पूरा राज्जी का विले होगा उसी कंडिशन पे भारत की सेना आपको बचाने के लिए आएगी क्योंकि तकनी की रूप से जब तक आप भारत देश से जुड़ते नहीं है तब तक भारत की सेना आपकी रक्षा क्यों करेगी क्योंकि भारत की सेना तो भारत की सीमाओं की रक्षा करने के लिए है और जम्मू काश्मीर क्योंकि भारत का अंग नहीं बन पा रहा है और आपने एलान कर दिया है कि इसको स्वतंत्र देश बनाना है तो हम आपकी रक्षा तो नहीं कर पाएंगे तो प्रधान मंत्री भागा भागा वापस गया महराजा हरी सिंग के पास और कहा कि सरदार पटेल ने तो ना कह दिया है सेना तो नहीं आएगी जब तक हम भारत में विले के दस्तावेजों पर हस्ताक्षर नहीं करते भारत के साथ विले के संदी पत्र पर हमस्ताक्षर नहीं करते तब तक भारत की सेना नहीं आएगी और हम तो अब मारे जाएंगे और उस समय पाकिस्तानी सेना श्री नगर के बिलकुल नजदीक में थी हमला करते हुए वो आगे बढ़ रहे थे कबाईली लोग पाकिस्तानी सेना में भरपूर मदद कर रहे थे तो माराजा हरी सिंग ने फिर दस्तावेज पर हस्ताक्षर किये भारत में जम्मू कश्मीर का विले हुआ और जम्मू कश्मीर भारत का अबिन अंग बना और सरदार पटेल के सामने जब ये दस्तावेज प्रस्तुत हो गए कि महाराजा हरी सिंग ने स्वीकार कर लिया है तो फिर सरदार पटेल ने आदेश किया कि अब भारत की सेना जम्मू काश्मीर कूच करेगी तो भारत की वायू सेना ने और थल सेना ने रात और रात 24 घंटे में जम्मू काश्मीर में जो अपरेशन चलाया वो दुनिया का सबसे अदबुत अपरेशन था हजारों सैनिक उतार दिये जम्मू काश्मीर में और उन सैनिकों ने जो पराक्रम दिखाया वो भी दुनिया में अदबुत था आप कल्पना कर सकते हैं श्री नगर तक पाकिस्तान की सेना पहुँच चुकी हो आप सोचो कहा तक आ गई सेना वहां तक पाकिस्तान की सेना पहुँच चुकी हो तब भारत की सेना ने एंट्री की थी प्रवेश किया था और प्रवेश करते करते गाजर मूली की तरह से पाकिस्तानियों को काट दिया और पाकिस्तानी फिर उल्टे पैर भागे वहां से और भागते भागते भारत की सेना ने जब उनका पीछा किया तो पाकिस्तानी सीमा तक भारत की सेना पहुँच गए और पाकिस्तानी सीमा का एक बड़ा हिस्सा भारत की सेना के कबजे में आ गया और भारत की सिना के कब्जे में आ गया, तब भारत के सैनिक इतने उत्साह से भरे हुए थे, इतने जोस से भरे हुए थे, कि भारत के प्रदान मंतरी को बार-बार कह रहे थे, कि आप कुछ करना मत, बस थोड़ी महलत और दे दो, लाहो और कराची अब हमारे हाथ में आने वा बारत के प्रधान मंत्री ने बारत के ग्रह मंत्री को बिना पूछे अपनी तरफ से युद्ध विराम की गोशना कर दी युद्ध विराम का नियम है कि जब युद्ध विराम की गोशना की जाती है तो कैबिनेट की मीटिंग बुलानी पड़ती है और उस मीटिंग में बात नहीं माने और मंत्री मंडल का सबका हाँ हो जाए तब प्रधान मंत्री उसकी गोशना कर सकता है लेकिन प्रधान मंत्री महोदे ने ना तो कैबिनेट की मीटिंग बुलाई ना उनकी सहमती ली उन्होंने अपने मन से गोशना कर दी और वो गोशना भी उन्होंने ऐसे नहीं क लोगों के सामने रेडियो पे जाके कर दी दिल्ली का ओल इंडिया रेडियो इस्टेशन है वहाँ गए और जाकर घोशना कर दी और अपनी तरफ से दुनिया भर को ये कह दिया कि हम संयुक तराश्टर संग की मद्यस्तता में इस जम्मू काश्मीर के मामले को हल करेंगे माने संयुक तराश्ट महासंग आए और हमारे और पाकिस्तान के बीच में चौधरी बनकर बैठे और इसका फैसला वो ये करे कि जम्मू कश्मीर भारत में रहेगा कि पाकिस्तान में रहेगा जब पहले से ही जम्मू कश्मीर के महराजा ने ये बोल दिया था हस्ताक्षर कर दिये थे दस्तावेज उसके मौजूद हैं कि वो तो भारत में विले कर चुके हैं तो भारत के प्रदान मंतरी को ये कहने का कोई बात नहीं बनती कि भारत के और पाकिस्तान के बीच में जम्मू कश्मीर को हम एक डिस्प्यूटिड एरिया मानते हैं विवादित छेत्र मा संग में होगा बस वहीं से ये एक छोटा सा बयान हमारे गले की फास बन गया और हड़ी बन गया अब पाकिस्तान बार बार इसी को कहता रहता है कि भारत ने तो बोला है जम्मू कश्मीर डिस्प्यूटिड एरिया है विवादित छेत्र है और भारत ने तो बोला है कि इसक फैसला सेयुक्त राश्ट्र महासवा के दौरा होगा तो सेयुक्त राश्ट्र महासवा के लोग आएं जम्मू कश्मीर में रहें भारत की सेना वहां से हटाई जाए पाकिस्तान की सेना भी वहां ना रहे और जम्मू कश्मीर में एक जन्मत संग्रे कराया जाए और वो जन्म नहीं नहीं उटना चाहिए था लेकिन वो एक बड़ी भूल हो गई और उसी भूलने जम्मू कश्मीर को विवादित छेत्र अंतर राश्ट्री दुनिया में बना रखा है भले हमारे लिए जम्मू कश्मीर भारत का अंग है येकिन सेयुक्त राश्ट्र महासवा के लिए जम और वहीं से ये सारा मामला खिचड़ी बन गया खटाई में पड़ गया अच्छा खासा पूरा जम्मू कश्मीर वहां के महराजाने दस्तावेजों पर हस्ताक्शर करके भारत के साथ विले कराया लेकिन प्रधान मंतरी महोदे के एक छोटे से बयान ने सारे मामले को बिग अमेरिका चाहता है वहां के लोग वही करते है और अमेरिका कभी नहीं चाहता कि ये जम्मू कश्मीर का मामला सुलज जाए क्योंकि वो ये मानता है अमेरिका कि भविश में जम्मू कश्मीर कभी अमेरिका की मदद करने के लिए आएगा इसलिए इसको विवादिती रहने क्योंकि विबादित छेतर में गुसने के लिए रास्ता खुल जाता है अमेरिका को क्या इंट्रेस्ट है जमू कशमीर में अमेरिका की ये रणनीती है कि भविश्य में कभी भी चीन के साथ युद्ध लड़ना पढ़ा तो जमू कश्मीर अमेरिका के सेनिकों के लिए शर्र इस्तली बन सकता है बविष्य में चीन के खिलाफ अमेरिका को हुआई हमला करना पढ़ा तो अमेरिका से हुआई जा जाकर चीन पर हमला तो नहीं कर सकते क्योंकि इतना पीट्रॉल उनमे नहीं चल पाएगा कि अमेरिका से उड़ान बढ़ें और चीन पे आकर हमला करें अमेरिका के हवाई जहाजों को उड़कर पहले उतरना पड़ेगा भारत के किसी इलाके में जो चीन के नस्दीक है फिर दुबारा उसमें इधन बढ़ा जाएगा तब जाकर वो हमला कर पाएंगे तो अमेरिका को दिखाई देता जम्मू काश्मीर बहुत सुरक्षित है चीन की सीमा वहाँ से लगती है तो भविश्य में कभी चीन से युद लड़ना पड़ा अमेरिका को तो जम्मू काश्मीर अमेरिका के लिए एर बेस का काम करेगा और ये एर बेस तबी तक काम करेगा जब तक जम्मू काश्मीर विवादित है इसलिए अमेरिका इस मामले को हल होने ही देना नहीं चाहता सेयुक तुराश्र महासाबा में जब जब ये विशय आया जब जब ये बहस हुई अमेरिका ने वीटो लगाकर इसको फसाया और इसको हल नहीं होने दिया और आज तक ये हल नहीं हो पा रहा है और ये हल नहीं हो पा रहा है तो उसका अंतिम दुश परिनाम क्या हो रहा है कि जम्मू कश्मीर पर पाकिस्तान अपना हग जमाता है और जम्मू कश्मीर की जनता कहती है कि हम भारत में रहेंगे आप बोलेंगे जम्मू कश्मीर की जनत की सरकारे बन चुकी है इस से बड़ा प्रमार और सबूत क्या चाहिए कि जम्मू कश्मीर की जनता भारत में ही रहना चाहती है येकिन जम्मू कश्मीर के कुछ नेता जो अमेरिका से पैसा पाते हैं जिनको पाकिस्तान से धना आता है वो अलग राग अलापते रहते हैं और जोने कुछ संगठन बना रखे हैं और उन संगठनों की मदद से गाहे बगाहे वो एक शिगूफा छोड़ते रहते हैं और उनका एक ही शिगूफा है प्लेबी साइट होना चाहिए जनमत संग्रे होना चाहिए अब मैं बानता हूँ कि वोट की राजनीत से बड़ा जनमत स संग्रे और कौन सा होता है और आपने देखा है कि एक चुनी होई सरकार वहाँ पर है उसके पहले भी वोट हुए है और उसके पहले भी चुनी होई सरकार बन चुकी है तो सारी दुनिया को ये नहीं दिखाई देता कि वहाँ चुनी होई सरकारे बन रही है और वोट की ता आधार लेके आतंकवाद चल गया है इसी को आधार लेकर आतंकवादी गत्विदी चल रही है और उन आतंकवादी गत्विदियों से एक इलाका है जो पूरी तरह से प्रभावित है और वो इतनी बुरी तरह से प्रभावित है कि वहां रहने वाले मूल निवासियों को अपन कि शायद किसी दूसरे देश में इसका उधारन नहीं मिलेगा अपने ही देश के मालिक अपने ही देश के राजा अपनी ही संपत्ती और सब्विता के मालिक अपनी सब संपत्ती सब्विता संस्कृति को छोड़ कर कहीं शरनार्थी की तरह से जीवन बिता रहे हैं मैं तो जम् जम्य कश्मीर के पंडित बहुत दर्द भरी जिंदगी बिता रहे हैं, उनकी पीड़ियां गुम्नामी में खो रहे हैं, उनकी सब्विता उनकी संस्कृति गुम्नामी में खो रहे हैं, यह सबसे बड़ा दर्द हमारे देश को मिला। आज़ादी के पिछले 63 वर्षों में छोटी छोटी कुछ भूलों ने इतना बड़ा हमको सजा दे दिया है इसलिए आपको क्या करना है आपको क्या सीखना है मेरा आपसे विनम्र निवेदन है जो इस पूरी दुरगटना से हमें सीखना है वो ये कि कभी भी हम प्रमाद न करें और ऐसी भाशा और ऐसी बोली का इस्तेमाल कभी न कर दें कि बविश में हमारा एक छोटा सा वाक्य भारत स्वाबिमान के पूरे काम के लिए मुश्किल बन जाए इस पूरी दुरगटना से जो सीख लेने की जरूरत है और दूसरा उनमाद में आकर आवेश में आकर जोश में आकर होश को खोकर कुछ ऐसा न कर बैठे हैं जो भविश्य के भारत के लिए खत्रा बन जाए इस बूल से हमें यही जानना और सीखना है एक और भूल के बारे में आप से चर्चा करना चाहता हूँ जो थोड़े दिन बाद हुई पाकिस्तान को हमने हरा दिया जम्मू कश्मीर को आख़ाद करा लिया भारत का अंगवी बन गया उसके बाद फिर पाकिस्तान ने दुस्सा हस किया और आप जानते हैं 1965 में हमला किया 1965 के पाकिस्तानी हमले के पहले 1962 में चीन का भी हमला हुआ और चीन के हमले में हमसे एक बड़ी भारी भूल हुई भारत देश में चीन के राश्वर्पती आये थे चाउएन लाई और उनकी भारत के प्रधान-मंत्री से बारता हुई थी और वो भारत में आकर ये बात करके गए थे कि भारत और चीन तो भाई-भाई है कभी बेविश्य में इनके दुश्मन ओने की कोई संभावना नहीं है अब चीन के राश्वर्पती की इस बात को भारत के प्रधान मंत्री ने ब्रह्मवाक के मान लिया और भारत के प्रधान मंत्री ने उससे ज़्यादा जोर से कहना शुरू कर दिया हिंदी चीनी भाई भाई हिंदी चीनी भाई भाई अब चीन एक आँख लगा के बैठा था भारत पर और वो भारत के उपर हमला करने की तैयारी कर रहा था और यहां आकर उनका राश्रुबती कह रहा था कि भारत और हम एक दूसरे के भाई भाई है चीन अपने देश में तैयारी कर रहा था भारत पर हमला करने की क्योंकि चीन को भारत का कुछ इलाका चाहिए और वो इलाके का नाम क्या है आप सबी जानते हैं हमारा जो लद्दाक है लद्दाक के साथ लगा हुआ एक बहुत बड़ा छेतर है जिसको अकसाई चिन कहा जाता है ये अकसाई चिन हजारों साल से लद्दाक का अंग रहा हजारों साल से जितने पुराने से पुराने दस्तावेजों को खोल कर देखो तो पता चलता है कि अकसाई चिन का जो छेतर है वो लद्दाक का अभिन अंग है और चीन की नजर उस अकसाई चिन पर लगी हुई थी भारत की आजादी के पहले चीन की सरकार ने अंग्रेजों की सरकार के साथ कुछ सांट कांट भी की थी और संदी भी की थी एक बार अंग्रेजों की सरकार ने अकसाई चिन का एरिया चीन को दे देने की गोश्णा की थी बाद में अंग्रेजों का और चीनी लोगों का आपस में कुछ विवाद हो गया जगड़ा हो गया तो अंग्रेज अपनी बात से पलट गए थे तो ये जो अक्साई चिन है वो लद्दाक का छेतरहा हजारों वर्षों से चीन को वो चाहिए था अंग्रेजों से एक बार उन्होंने लेने की कोशिश की थी 1912 के आसपास और अंग्रेजों ने गोशना भी कर दी थी कि चीन के साथ अगर हम कोई संदी करें तो बदले में अक्साई चिन चीन को दिया जा सकता है बस एक ही शर्थ है कि चीन तिबबत को एक स्वतंत्र देश की माननिता दे चीन ने वो नहीं किया तिबबत को स्वतंत्र देश की माननिता नहीं दी तो अंग्रेज पीछे अट गए और उन्होंने का अक्साई चिन भी हम चीन को नहीं दे सकते वहां से ये विवाद शुरू हुआ आजादी जैसे ही मिली तो चीन की नजर थी कि अकसाई चिन भारत से लेना है इसलिए चीन ने 1962 में भालत पर हमला कर दिया और उस हमले के पहले की परिस्थिती अपने देश में ये थी कि भारत के प्रदान मंत्री हर जगे भाशन करते थे और बोलते थे हिंदी चीनी भाई भाई हिंदी और चीन में तो कभी जगड़ा होगा नहीं युद्ध होगा नहीं तो इसलिए हत्यार बनाने की जरूरत नहीं सेना को रखने की जरूरत नहीं तो भारत में हत्यार बनाने वाली जो फैक्टरियां थी उनको बंद कराने का आदेश आया क्यों? क्योंकि सेना के उपर ज्यादा खर्च करने की जरूरत नहीं है क्यों? क्योंकि सेना को ताकतवर बनाने की जरूरत नहीं है क्यों? क्योंकि कोई हमारा दुश्मन ही नहीं है जो सबसे बड़ा दुश्मन हो सकता है चीन वहां के राश्रुपती बोल कर चले गए कि हिंदी चीनी भाई भाई तो अब तो क्या हमें प्रमान पत्र चाहिए अब तो चीन हमारा भाई हो गया अब हमको तो लड़ना नहीं है उत्पादन करना नहीं है सेना पर खर्च बढ़ाना नहीं है और सेने पर जो खर्चा होगा वो किसी और विकास के काम में खर्च करेंगे तो सरकार की ये नीती बन गई तो पूरी सेना ढिली पड़ गई सेना को हत्यारों की सप्लाई कम हो गई सेना के उपर खर्च होने वाला पैसा कम हो गया सेना के लोगों को मिले वाली तंखाएं कम हो गई इस तरह से सेना में काफी कुछ मानसिक ग्रूप से असंतुलन शारिर ग्रूप से असंतुलन आ गया और तैयारी में तो बहुत कमी आई ठीन ने मौका देख लिया और ऐसा ही मौका देखकर उन्होंने हमला कर दिया और उस हमले में बड़ी फजियत होई ठीन की तरफ से 1962 में जब हमला हुआ हमारे देश पर तो भारत की सेना बिलकुल तैयार नहीं थी इस हमले के लिए सेना को सपने में भी परोसा नहीं था कि चीन से हमला होगा क्योंकि भारत के प्रधान मंतरी को परोसा नहीं था कि चीन हमला करेगा लेकिन वो हमला हो गया और हमला हुआ तो हमारी कोई तैयारी नहीं थी आनन फानन में हमारे 1383 सैनिक शहीद हो गए थोड़े ही समय में और जब इतने सैनिकों की मरत शरीर आने लगे सुमा पर से तब भारत में खलवली मची और खलवली मची और फिर ये तैयारी शुरू होई कि चीन की सेना का जवाब देना चाहिए और इस हमले का प्रतिकार करना चाहिए तब तक चीन हमारे 72,000 वर्गमील जमीन पर कबजा कर चुका था और 72,000 वर्गमील जमीन जब चीन के कबजे में आई तो चीन के प्राश्वपती ने एक दिन अपनी तरफ से गोशणा कर दी कि अब हम युद्ध विराम करते हैं और इस तरह से युद्ध विराम खुद युद्ध शुरू किया खुद से युद्ध विराम भी कर दिया क्योंकि जो इलाका लेना था वो ले लिया उन्होंने और वही 72,000 वर्गमील हमारी जमीन आज तक चीन के कबजे में है और परम पुझने स्वामे जी ने जो दर्द आपके सामने कहा कि हमारे देश का केला स्मान सरोवर भी चीन के कबजे में यह 1962 की ललाई में हमसे छिना यह 1962 के युद में एक तरह से हमारी पराज़े हुई और उस पराज़े में यह इलाका हमारे हाथ से चला गया और आज तक यह हमारे हाथ में वापस नहीं आया दुख और दुर्भा की ये है कि भारत की संसद ने कई बार अपने प्रस्ताव पारित किये और ये कहा कि भारत का जो इलाका विदेशियों के कब्जे में है उसको वापस भारत में लाना है संसद में कई बार प्रस्ताव पास हो चुका है लेकिन उस प्रस्ताव पर अमल आज तक नहीं हो पाया और आज़ादी के 63 वर्षों में भी वो इलाका वापस नहीं आ पाया वो गया सो अपने हाथ से निकली गया और उसके बाद चीन ने एक नया शिगूफा खड़ा कर दिया कि अकसाई चिन का कुछ है रिया तो उसने हम से चीनी लिया जिसमें केलाश मांसरोवर जैसा छेतर चला गया हमारे देश का जो अरुनाचल प्रदेश है जिसको कभी एक जमाने में अंग्रेजों की भाशा में नेफा कहा जाता था नौर्थीस्ट का जो इलाका है उत्री पूरु का जो इलाका है अरुनाचल अब चीन कहता है कि ये भी हमारा और अरुनाचल प्रदेश में एक खेतर है जिसको तवांग कहते है चीन पता नहीं कहां से जूटे सच्चे दस्तावेज प्रस्तुत करता है दुनिया के सामने और कहता है कि ये तवांग तो हमारा है ये कभी तिब्बथ का अंग रहा है और तिब्थ इस समय चीन के कबजे में है इसलिए तवांग चीन का होना चाहिए और इसलिए अरुनाचल प्रदेश में जब भी भारत के प्रधानमंत्री जाए या भारत के राश्रपती जाए तो चीन के राश्रपती की तरफ से एक बयान आ जाता है कि ये हमारा छेत्र है भारत के प्रधानमंत्री वहां क्यों जा रहे ये हमारा छेत्र है भारत के राश्रपती क्यों जा रहे और अरुनाचल प्रदेश और उस तवांग के छेतर में विकास के काम के लिए अगर कोई अंतराश्वी ये संस्था मदद दे तो चीन उसमें अलंगे लगा देता है, रोडे अटका देता है और कहता है कि ये संस्था आप भारत को मदद नहीं मुझे बात करो अरुनाचल प्रदेश में क्या होगा भारत नहीं तै करेगा कि अरुनाचल प्रदेश में क्या होगा तो अब हमारी सरकार के लिए फजियत ये हो गई है कि जो गया इलाका उसकी बात तो सरकार में करने ही बंद कर दिया अब चीन ने अरुनाचल प्रदेश में दावा करना शुरू कर दिया अब हमारी सरकार पूरी ताकत से अरुनाचल प्रदेश का ही डिफेंस करने में लगी रहती है कभी चीन के सामने ओफेंसिव नहीं हो पाती हमारी सरका कितना चाला देश है चीन जो इलाका लेना था वो ले लिया युद्ध करके और भारत की सेना की पराजे हो गई और हमारे देश की सेना की तैयारी नहीं थी इसलिए पराजे हो गई अगर तैयारी होती तो शाहिद नहीं होती पराजे तो वो चला गया अब नया इलाका भी लेना है उसके लिए दबाव बनाना उसने शुरू कर दिया है आप अगर देनिक नियमित समाचार पत्र पढ़ते हो और अख़वार के साथ पत्रिकाएं पढ़ते हो तो अक्सर आपको ये ख़बर आती होगी कि चीन ने अरुणाचल प्रदेश पर अपना दावा किया कि इनने तवांग पर अपना दावा पेश किया कि इनने अपने नक्षे में अरुणाचल प्रदेश को दिखा रखा कि इनने अपने नक्षे में तवांग को दिखा रखा जबकि ये दोनों छेतर भारत के हैं और भारत के कबजे में तो वहाँ एक छोटी सी गलती होई हमसे कि सेना की तैयारी नहीं हो पाई और सेना की तैयारी इसलिए नहीं हो पाई कि चीन हमारा भाई है हमको पता नहीं कि दुनिया में जो देश होते हैं ना उनके संबन्द एक जैसे और इस्तिर कभी नहीं होते हर देश के संबन्द उस देश की राजनेतिक परिस्ती के हइसाब से गटते बढ़ते हैं, या बदलते रहते हैं कोई देश आज हमारा भाई है कल को दुश्मन हो सकता है कोई देश हमको ये कहेगा कि हम तो आपके सबसे सचे मित्र हैं कल को पता चला कि वही सबसे ज़्यादा विश धर है और हमको काट खाएगा और पूरा विश और जहर हमारे देश में गोल देगा इसलिए हमेशा सेना की चौकसी और तैयारी रहनी चाहिए थी लेकिन वहां गलती हो गई और हम हमारा 72,000 वर्गमील इलाका गमा बैठे जो आज तक नहीं आया और दुख और दर्द ये है कि भारत के किसी नागरिक को कैलाश मानसरोवर की परिक्रमा करने के लिए जाना पड़े तो चीन की सरकार से वीजा लेना पड़ता है और उनकी अनुमती के बिना हम हमारे कैलाश मानसरोवर में पैर भी नहीं रख सकते इतनी गुलामी की स्थिती हमारी है कैलाश मानसरोवर के बारे हजारों यात्री हर साल कैलाश मानसरोवर जाते हैं और वो वहाँ बहुत सारा पैसा खर्च करके आते हैं लेकिन वो सारा पैसा चीन की अर्थ विवस्था को मजबूत करने में जाता है उसका एक अंच भी भारत की मजबूती के काम में नहीं आता उस पैसे का ऐसी इस्थिती हमारे देश की बन गए तो फिर से एक छोटी सी भूल हुई और इतनी बड़ी सजा हमने पाई कि हजारों वर्गमील हमारा इलाका चला गया हमारा पवित तीर्थिस्थान चला गया और हमारे देश के लोगों का मनोबल तूटा और सेना का मनोबल तूटा वो अलग और आप जानते हैं कि इस चीन के युद्द की 1962 की जो हमारी पराजे हुई इस पराजे ने ही श्री जवारलल नहरू जी की जान ली उनके नजदी की लोग बताते हैं कि हादसा इतना गहरा लगा उनके दिल पर कि चीन ने धोका कर दिया जिस देश पर उन्होंने सबसे ज़्यादा भरोसा किया उसने धोका कर दिया तो वो बरदाश्त नहीं कर पाए और 27 मई 1964 को वो श्रगवासी हो गए इस देश को और दुनिया को छोड़ कर चले गए उसके बाद भारत की कमान श्री लाल भादुर शास्त्री जी के हाथ में आई और उन्होंने बहुत बड़ा पराकरम दिखाया इस देश में प्रदान बनते ही उन्होंने दो बाते कहीं पूरे देश को एक तो कहा कि सेना को ताकतवर बनाना है चाहे इसके लिए कितने भी संसादन जुटाने पड़े चाहे इसके लिए कहीं से भी मदद लानी पड़े और चाहे इसके लिए देश को एक समय भोजन छोड़ना पड़े लेकिन सेना की ताकत को बढ़ाना है और संसादनों को जुटाना है क्योंकि सेना की ताकत अगर कमजोर हुई तो देश के ऊपर फिर कोई विदेशी हमला होगा और फिर हजारों वर्गमील जमीन हमारे हाथ से जाएगी तो श्री लाल बहातुर शास्त्री जी ने नीती को उलट दिया शास्त्री जी के पहले की सरकार की नीती थी सेना पर खर्चा नहीं करना युद्द के सामान का उत्पादन नहीं करना हतियार नहीं बनाने को फिर से उत्पादन में लगाना है तो पूरे बजट का लगबग पच्व crushing प्रतिषत हिस्सा उन्होंने सेना के लिए आवनटित किया भारत के इतिहास में वो पहले और आखरी प्रधान मंतरी है जिनोंने बजट का 25 प्रतिशत हिस्सा सेना के लिए आवंटित किया और सेना को खुली छूट दी कि आप तयारी करिए और ऐसी तयारी करिए कि कल युद्ध लड़ना है दुश्मन कभी भी फिर आ सकता है पुलिट वार कर सकता है तो सेना में चाक चोबंदी शुरू है इसके लिए उन्होंने करके दिखा दिया ताकत बड़ी सेना में सब काम फिर अच्छे से शुरू हो गए और सेना की ताकत बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ गई कि 1965 में फिर पाकिस्तान का हमला हुआ आप सभी जानते हैं और पाकिस्तान इस गलत फैमी में था क्योंकि भारत की सेना कमजोर है क्योंकि चीन से पराजित हो चुकी है क्योंकि चीन से हार चुकी है तो पाकिस्तान में 1965 में माने चीन युद्ध खतम होने के लगबट दो ढ़ाई वर्शों में पाकिस्तान का हमला फिर हो गया लेकिन पाकिस्तान को ये नहीं मालूम था कि भारत का प्रधान मंतरी बदल चुका है भारत की नीतियां बदल चुकी है भारत की सेना बदल चुकी है सेना की तैयारी बहुत हो चुकी है हतियार उनके पास बहुत आ गए है गोला बारूद भरपूर है उनके पास तो जब पाकिस्तान का हमला हुआ ना 1965 में तो बहुत बुरी पराजे हुई पाकिस्तान के बुरी तरह से मारा भारत की सेना ने पाकिस्तान को और आप हैरान हो जाएंगे हमला शुरू होने के बारे दिन के अंदर पाकिस्तानी सेना के पसीने छूट गए थे पाकिस्तानी सेना के जो सेना नायक है ना उन्होंने अपनी आत्म कता में लिखा है कि 1965 के युद में तो हम ऐसे बुरे फसे हमको कलपना नहीं थी कि भारत की सेना इतनी पाकट से जवाब देगी हम तो इस कलपना में थे कि अभी जाके दिली पे कब जा कर लेंगे हम तो एक पाकिस्तानी सेना नायक ने मिज़ाक में कह दिया था कि सवेरे की चाय लाहूर में पीए अभ शाम का खाना मैं दिली में खाऊँगा तो इस कलपना से आये थे वो तो हमला करने के लिए लेकिन भारत की सेना की तैयारी इतनी जबरजस थी कि नात खटे हो गए और बारे दिन में पाकिस्तानी सेना का असी प्रतिशत गोला बारूद खर्च हो गया बारे दिन में इतनी भेंकर लड़ाई हुई इतनी भैंकर महरा मारी हुई परिड़ाम क्या हुआ दीरे दीरे पाकिस्तान को लगा कि अब पीछे हटना ही पड़ेगा और भारत की सेना ने जब मारना शुरू किया था ना पाकिस्थानी सेना को तो लाहर तक हिलाका कभजे में ले लिया फिर लाहर तक भारत की सेना पहुँच गई 1965 में अब पाकिस्तान का डर बढ़ गया कि ये लाहर गया हाथ से फिर कराची गया फिर इसलावाबाद गया फिर हैदराबाद गया अब बचेगा क्या तो पाकिस्तान भाग कर अमरीका के पास पहुँचा और अमरीका के राश्रुपती को गोहार लगाई और उनसे कहा कि मुझे बचाओ हमें बचाओ अब भारत तो कबजा कर लेगा पूरा उनकी सेना लाहर तक पहुँच गई है तब अमरीका ने भारत के प्रधान मंत्री को कहा तो भारत के प्रदान मंत्री ने कहा कि मैं कुछ नहीं कर सकता, हमला मैंने नहीं किया था, हमला पाकिस्तान ने किया था, अब मुझे उसका पूरी ताकत से जवाब देने का अधिकार है, इसलिए मैं मेरी सेना को पीछे नहीं बुला सकता तो अमरीका परेशान हो गया और अमरीका श्री लाल भादर शास्त्री जी को जानता था कि ये व्यक्ति दबाव में नहीं आने वाला है क्यों? एक घटना उसके पहले घटित हो चुकी थी शास्त्री जी जब प्रधान मंत्री बने न तो अमेरिका से लाल रंग का गयों आता था इस देश में एक योजना चलती थी आप में से कई बुजर्ग लोगों को मालूम होगा आपने तो देखा भी होगा शायद खाया भी होगा वो गयों लाल रंग का गयों आता था PL 480 नाम की एक योजना चलती थी P का मतलब होता है Public L का माने होता है Law और 480 अमेरिका के कानून के तहएत एक व्यवस्था है PL 480 Public Law 480 उसके तहएत अमेरिका दूसरे देशों की मदद करता है तो भारत की मदद करता था लाल रंग का गेहूं आता था जिस गेहूं को अमेरिका में जानवर नहीं खाते थे वो भारत को खिलाया जाता था कारण क्या था भारत में उस समय गेहूं का उत्पादन थोड़ा कम था जितनी हमारी जरूरत थी उतना गेहूं पैदा नहीं होता था तो वो गेहूं हमें लेना पड़ता था और उसकी शर्ते बहुत अपमान जनक थी तो शास्त्री जी ने प्रधान मंत्री बनने के बाद एक बहुत फैसला किया था कि ये अमेरिका का लाल गेहूं हमें खाना मंजूर नहीं है तो शास्त्री जी के जो सेक्रेटरी हुआ करते थे उन्हों ने कहा कि अगर आप अमेरिका का लाल गेहूं नहीं खा सकते तो भूके मरने के लिए तैयार रहे तो शास्त्री जी ने कहा कि सम्मान के साथ भूके मरना मंजूर है लेकिन अपमान के साथ बिदेशी रोटी खाना मंजूर नहीं तो सेक्रेटरी हरान हो गया और शास्त्री जी ने कहा कि तुम इसकी चिंता मत करो तुम तुमारा काम करो मैं मेरा काम करता हूँ और उन्हें भारत के लोगों को एक दिन अपील की तुमार का दिन था दिली के बहुत बड़े मैदान में सभा बुलाई लाखों लोग इकटे हुए और शास्त्री जी ने लोगों से कहा कि देश में गयों की बहुत कमी है अपमान जनक शर्तों पर अमेरिका से गयों आ रहा है ये गयों हमें खाना मंजूर नहीं है क्योंकि मेरी आत्मा गवाही नहीं देती है इसलिए आप भी ये गयों मत खाईए तो लोगों ने का नहीं खाएंगे तो शास्त्री जी ने का इसके लिए भूखा रहना पड़ेगा लोगों ने हाथ उठा के का भूखे रहेंगे और भारत के लोगों ने सोमवार का दिन वरत रखना शुरू कर दिया था और संपो भारत में शास्त्री जी के कहने पर लोगों ने भूखा रहना शुरू कर दिया था हमारे देश में करोणों माताएं हैं जो आज भी सोमभार को वरत रखती है मैं कई बार उनको पूछता हूँ यह सोमभार को वरत क्या रखती है शंकर जी को प्रसंद करने के लिए तो गतिनी शास्त्री जी को वचन दिया था तो मैं कहता हूं माता अब शास्त्री जी का बचन तो उनके साथ चला गिया वो तो उनों ने बचन इसलिए लिया था कि देश में गेऊं का उत्पादन बहुत कम है हम कम खाएंगे तो वे देशों से गेऊं नहीं लाना पड़ेगा अब तो देश में भरपूर गेऊं पैदा हो रहा है और इतना पैदा हो रहा है कि हम खाएं हमारे पड़ोसियों को खिलाएं और उससे ज़्यादा चूहों को खिलाएं हमारे देश में दो करोड़ टन गेऊं तो चूहे खा जाते हैं हर साल तो अब गेऊं की कोई कमी नहीं है लेकिन माता जी ठस से मस नहीं होती वो केते हैं नहीं नहीं सोमवार को तो व्रती रखना है क्योंकि शास्त्री जी को वचन दे दिया माने भारत के लोग कितने पक्ये हैं कि शास्त्री जी को कभी वचन दिया 1965 में और उस वचन को निवारे सन 2010 में तो ऐसे करोड़ो भारतवासियों के संकल्प से दो बातें हुई एक तो ग्यों की खपत कम हुई अमेरिका से ग्यों आना बंद हुआ तो कोई क्राइसिस नहीं खड़ी हुई और फिर देश में ग्यों उत्पादन की योजना बनी और उसने ग्यों उत्पादन बढ़ा दिया तो शास्त्री जी ऐसे व्यक्ति थे तो अमेरिका को मालूम था कि इस व्यक्ति के उपर दबाव नहीं पढ़ने वाला तो अमेरिका ने शास्त्री जी के सबसे नजदी की मित्र को पकड़ा और वो थे सोवियत संके राश्ट्रोपती सोवियत राश्ट्रोपती उस समय जो थे उनको शास्त्री जी से काफी नजदी की थी लगाओ था उनको पकड़ा और कहा कि शास्त्री जी को हो नहीं तो पाकिस्तान तो गया, और पाकिस्तान गया तो अमेरिका की भविष्य की सारी योजनाे गई, और भारत की सेना चुकी लाहुर तक पहुंच गई है, इसलिए अब ज़्यादा देर नहीं है, तब शास्त्री जी के ऊपर स सोवियत संग का दबाव पड़ा, फिर सोवियत संग के दबाव में शास्त्री जी ने युद्विराम करवाया, युद्विराम के बाद शास्त्री जी ने पाकिस्तान के साथ एक समझोता किया, वो समझोता करने के लिए वो ताशकंद गए, और ताशकंद के समझोते में जो भी भविश्य में हमला नहीं करेगा ऐसा वाइदा करता है तो पाकियान ने लिखित रूप में ये कहा और उसके दस्तावेज मौजूद है कि हम भारत की तरफ कभी भी हमला नहीं करेंगे आँख उठाकर नहीं देखेंगे बस इस बार हमें माफ कर दिया जाए और जो इलाका भारत की सेना के कभजे में है वो हमें वापस कर दिया जाए शास्त्री जी ने भारत की पुरा नहीं परंपरा का नुसरन करते हुए उदारता दिखाई और जीता हुआ इलाका जो सेना के कभजे में था वो पाकिस्तान को वापस कर दिया लाहर तक गई हुई सेना वापस आ तो आठ दिन तक लगातार पाकिस्तान के प्रधान मंत्री और उनकी मंत्री मंडल के वरिष्ट लोगों के साथ जो वारता चली नौवे दिन वारता पूरी हो गई थी और वो दिन था 10 जनवरी का रात को शास्त्री जी आराम से सोए लेकिन रात को जब वो सोए तो अगले दि देता था तो शास्त्री जी के साथ उनका रसोया गया था इस काम के लिए लेकिन उस रसोया का ताशकंद में अपराण कर लिया गया और अपराण करके एक नकली रसोया को शास्त्री जी के यहां बेज दिया गया और उस नकली रसोया ने शास्त्री जी के दूद में जहर मि दूद पीकर उनकी म्रत्यू हो गई जब उनका मत शरीर वापस आया इस देश में तो पूरा नीला और काला पड़ा हुआ था और दुख और दुर्भागी की बात ये है कि भारत की सरकार ने शास्त्री जी की म्रत्यू के बारे में सारी दुनिया को जो कारण बताया और जी की हिर्दय गती रुकने से म्रत्यू हो गई हर टेट बताया गया पूरे देश को मेडिया में अखवार में टेलिवीजन पर रेडियो में खबर चली और बार बार एक ही खबर दिखाई गई कि शास्त्री जी की हिर्दय गती रुकने से म्रत्यू होई जब कारण पूछे गए सरकार के लोगों से कि शास्त्री जी की एरदेगती कैसे रुक सकती है क्योंकि उनका ना ब्लड प्रशर हाई था ना उनका कॉलिस्ट्रोल हाई था ना उनका ट्राइगलिस्राइड हाई था वो एकदम स्वस्त थे तंद्रुस थे जब गए थे तो सब कुछ सामान ने था क्योंकि आप तो जानते है प्रदान मंत्री का हर दिन चेक अप होता है तो शास्त्री जी के जो डॉक्टरों ने चेक अप करके दिया था उसमें तो सब कुछ नॉर्मल था ना बीपी बहाए ना ट्राइगलिस्राइड ना कॉलेस्टरॉल फिर उनकी हिर्देगती कैसे रुक सकती है तो हमारे देश के कुछ नेताओं ने ऐसा मुर्खता का जवाब दिया इतना खराब जवाब दिया उन्होंने कहा कि शास्त्री जी की मृत्ति इसलिए हो गई कि उनको बहुत जादा खुशी हो गई तो बहुत जादा खुशी किस बात की हो गई कि पाकिस्तान को उन्होंने सरेंडर करा दिया और पाकिस्तान के ऊपर भारतिय सेना ने विजय पाली तो इतनी खुशी हुई शास्त्री जी को कि उनकी हिर्दे गती रुख गई ऐसा मुर्खता पूर्ण बेकार का जबाब पूरे देश को दिया गया फिर शास्त्री जी का ज़ब मुरत शरीर आया तो कई लोगों ने यह मान की कि अगर इनकी हिर्दे गती रुकी है तो इसकी सचाई तो पता चल सकती है इनके अमरत शरीर का पोस्ट मार्टम कराया जाए लेकिन भारत सरकार ने वो नहीं होने दिया और भारत सरकार ने शास्त्री जी के अमरत शरीर का पोस्ट मार्टम नहीं होने दिया जैसे ही उनका मत्षरीर आया जल्दी जल्दी करके उसका अंतिम संसकार कर दिया गया और वो अंतिम संसकार के बाद-बाद वहीं दब गई और उसके बाद कुछ कमीशन बेठे इंक्वाइरी होई उसमें से ये बात निकली लेकिन रास्ते में वहीं बटक गई और आज तक सारा देश इसी अंदकार में है कि शास्त्री जी को हिर्दे गती से मृत्ति हुई जबकि उनको जहर दिया गया था तो भारत में इस तरह की बूले होती रही हमारी सेना जीतती रही और जीते हुए अलाके को देती रही दुश्मनों के हाथ में दुश्मनों के ऊपर विजय करते रहे और उनको माफ करते रहे वो पराजित हुए दुश्मन फिर भी हम उनको माफ करते रहे और वही दुश्मन हमारे लिए नाग बनके डसते रहे वो इस्तिति आज हमारे देश में है पाकिस्तान के द्वारा जो हो रहा है तो हमारे देश में आज़ादी के पिछले 63 वर्षों में ऐसी राजनेतिक भूले हुई है एक राजनेतिक भूल और हुई है 1971 में जब बंगले देश बना और पाकिस्तान का हमला हुआ उस युद्ध में भी हमने पाकिस्तान को मूँ की खिलाई उनको धूल चटाई उनको पराजित किया और उस युद्ध में तो आपको हैरानी होगी 1971 के युद्ध में जब पाकिस्तान का हमला भारत पर हुआ और भारत ने इतना करारा जबाब दिया 3 दिसम्बर 1971 को युद्ध किया था पाकिस्तान ने शुरू 16 दिसम्बर 1971 तक पूरा पाकिस्तान पराजित हो चुका था और पाकिस्तान की सेना के 97,000 सेनिकों ने भारत की सेना के सामने आत्म समर्पा कर दिया था वो पूरी सेना पाकिस्तान की लगबग आदी सेना थी तो पाकिस्तान की आदी सेना भारत के कबजे में आ गई और फिर पाकिस्तान अमेरिका के पास गया और फिर अमेरिका से उसने गुजारिश की कि भारत से बचाओ फिर अमेरिका का दबाव भारत सरकार पे आया और उस दबाव में हमने पाकिस्तान के 97,000 सैनिकों को छोड़ दिया अगर ये भूल हमने नहीं की होती तो पाकिस्तान का ये आतंकवाद जो इतना बढ़ा ये आतंकवाद के कारण हमको जो इतना नुकसान उठाना परा जम्मू काश्मीर और भारत के सभी इलाकों में ये नुकसान कभी नहीं होता अगर 1971 में पाकिस्तानी सेना के 97,000 सैनिकों को हमेशा के लिए हमने खतम कर दिया होता वो हमारे कभ्यों में थे हम चाहते हैं वो उनके साथ करते लेकिन दुख है कि न 97,000 पाकिस्तानी सैनिकों को भारत की जेलों में रखा गया पांच महिने तक उनको बिरियानी खिलाई गई अच्छा अच्छा खाना खिलाया गया और उसके बाद उनको छोड़ दिया गया बाइजद बरी किया गया किसके लिए एक शिमला समझोते के लिए और शिमला समझोता वैसे ही कुछ था जैसे ताशकन समझोता था फिर हमने छोड़ा पाकिस्तान को पराजित करके और फिर पाकिस्तान ने वही किया हमारे साथ तो पिछले आज़ादी के 63 वर्षों में और आखरी कोशिश पाकिस्तान ने जो की थी वो आप सभी जानते हैं कारगिल युद्द के रूप में हमारी आखों के सामने आई वो कारगिल युद्द भी पाकिस्तान के दुस्साहस का प्रतीक था तो आज़ादी के पिछले 63 वर्षों में जो राजनेतिक भूलें हमसे हुई हैं वो कुछ यह हैं जो हमारे लिए बहुत भारी पड़ गई हैं और बहुत गंबीर हो गई हैं और पिछले 63 वर्षों में हमसे कुछ आर्थिक भूलें भी हुई है और वो आर्थिक भूलें जो हुई उनमें सबसे बड़ी भूल जो हुई वो 1966 में हुई जब भारत के प्रधान मंत्री ने दुनिया के दबाव में आकर और खासकर अमेरिका के दबाव में आकर भारत के दिये जानकर 28 अक्टूबर 1949 तक भारत का एक रुपया अमेरिका का एक डॉलर के बराबर था तो रुपई की ताकत थी और क्रेशक्ति उस समय बहुत थी बाद में भारत सरकार ने अमेरिका के दबाव में आकर अपने रुपय का आप मुलियन किया और 1966 में तीन जून को रुपय का स्थ सत तावन प्रतशाट अप मुलियन कर दिया गया 57% devaluation हो गया रूपय का परिणाम क्या हुआ डॉलर 57% महँगा हो गया रूपया 57% सस्ता हो गया और उसके बाद एक सिल्सिवा चला कि रूपय की कीमत गिर्ती ही गई गिर्ती ही गई गिर्ती ही गई गिर्ती ही गई और मुझे आपसे ये बात केता हूँ, बहुत बख़े तकलीफ है, कि हमने जब रुपए की मुलिका आकलन किया था, जब सबसे पहले भारत आजाद हुआ था, लगबग एक रुपया एक डॉलर, फोरे दिन में चार रुपया एक डॉलर, फिर साड़े साथ रुपए एक डॉ फिर एक दिन अचानक से 21 रुपए एक डॉलर, फिर एक दिन पता चला 32 रुपए एक डॉलर, फिर 38 रुपए एक डॉलर, फिर 42 रुपए, फिर 46 रुपए, और अब 48 रुपए एक डॉलर, और एक दिन तो 50 रुपए डॉलर तक पहुँच चुका है, इतने रुपए की कीम अगर एक रुपया एक डॉलर को ध्यान में रखें और पचास रुपय एक डॉलर है तो रुपय का अबबबग पचास गुना हो चुका है और ये रुपए के अब अमूरियन के 50 गुने होने का मतलब रुपए की कीमत 5000 प्रतिशत कम हो चुकी है और ये कीमत कम होने का मतलब हमारे उपर विदेशों का करजा 50 गुना बढ़ चुका है अगर हमने 1947 में एक डॉलर का करज लिया हो अब 2010 में उसको वापस करना हो तो जब हमने करज लिया था तो एक रुपया था एक डॉलर अब करज वापस देना है तो जो एक रुपए का करज था अब वो 50 गुना बढ़ लिया करज का ब्याच पचास गुना बढ़ गया और विदेशी कमपनियों को जो मुनाफ़ा यहां से हो रहा है वो पचास कुना बढ़ गया क्योंकि डॉलर पचास कुना ताकतवर हो गया ये बहुत बड़ी आर्थिक भूल हमने की 1966 में और इस भूल को लगातार होने दिया और होते होते आज रुपया इतना कमजोर हो गया दुनिया का कोई देश अपनी करेंसी की ताकत को कम नहीं होने देता लेकिन भारत ने अपने रुपई की ताकत को इतना कम होने दिया ये आर्थिक भूल हमसे बहुत बड़ी हुई और इसी तरह की एक आर्थिक भूल पिछले 63 वर्षों में हमसे हुई 1991 में जो कल में आपसे कह रहा था वो ये कि विदेशी कमपनियों के लिए सारे दरवाजे हमने खोल दिये जिस विदेशी कमपनी को भारत से भगाया था 1942 में जिस विदेशी कमपनी के लिए हमने नारा लगाया था भारत छोड़ो आज उन विदेशी कमपनियों को हम धरवजा खोल के वापस बुला रहे हैं और कह रहे हैं वापस आओ और भारत को लूट कर चले जाओ तो जो कमपनी गई थी वो फिर वापस आ गई और अकेली नहीं आई है अब हजारों कमपनी आई है पहले एक कमपनी को भगाते रहे ड़ाई सो साल तक अब पाँच जार कमपनी आ गई उनके लिए उदारी करण की नीती वैश्वी करण की नीती और इन कमपनी ने अंधा दूंद लूटना शुरू किया है इस देश को और लाखों करोनो रुपई की संपत्ती ले जा रहे है ये बात में पहले ही कह चुका हूँ यहां सिर्फ संकेत में कह रहा हूँ तो आजदी के पिछले 63 वर्षों में कई राजने तिक भूलें हुई है और कई आर्थिक भूलें हमसे हुई है और उनका दुश्परिनाम पूरा देश बुगत रहा है आजदी के बाद में एक और भूल हूई है जो बड़ी राजने तिक भूल है जिसका संकेत परंपुजनी स्वामी जी कर चुके है आजदी मिली 15 अगस्त 1947 को तो हमने हमारा सम्विधान बनाना शुरू किया और भारत का सम्विधान बनके तयार हुआ 26 जनवरी 1950 को इसके लिए एक सम्विधान सभा का निर्मार किया गया उस सम्विधान सभा में 296 सदस्य थे जिनोंने 11 महिने और 18 दिन काम करके सम्विधान तयार किया लेकिन 11 महिने और 18 दिन में काम कुल 116 गंटे हुआ और उसमें सम्विधान तयार हो गया भारत का सम्विधान दुनिया का सबसे बड़ा सम्विधान है इतना बड़ा लिखित सम्विधान दुनिया के किसी देश के पास नहीं है जो भारत के पास है 395 तो अनुक्षेद हैं जिसको हम आर्टिकल्स कहते और इतना मोटा सा पूरा पुस्तक है शास्त्र जैसा आप कभी भी खरीद के देख सकते दुनिया के किसी देश में इतना बड़ा सम्विधान नहीं हमने बनाया तो बहुत बार मेरे मन में ये आता था कि महत्र 11 महीने 18 दिन के समय में इतना मोटा सम्विधान कैसे बना लिया हमने इसको बनाने में तो ज़्यादा समय लगना चाहिए जब खोजना शुरू किया तो पता चला कि इस सम्विधान में हमने कुछ खास नहीं बनाया अंग्रेजों ने एक कानून बनाकर हमारे देश में छोड़ा हुआ था उसी को हमने भारत का सम्विधान बना लिया अंग्रेजों का एक कानून था इस देश में 1935 में उसका नाम था Government of India Act Government of India Act में जो कुछ लिखा था वही सबकुछ भारत के सम्विधान में है कुछ बदला नहीं और Government of India Act अंग्रेजों ने बनाया था भारत पर राज्य करने के लिए भारत को गुलाम बनाने के लिए और भारत पर सामरेज इस्थापित करने के लिए उसी को पूरा का पूरा सम्विधान के रूप में हमने सुईकार कर लिया तो सम्विधान सभा में जो बड़े-बड़े नेता शामिल हुए थे ना उनके बयान अगर आप पढ़ेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे हमारे देश की सम्विधान सभा की जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके चेर्मेन थे डॉक्टर भीमरा वंबेटकर उन्होंने 1953 में ये कहा राज्य सभा में बोलते हुए कि अगर मुझे कोई अनुमती दे दे तो मैं सबसे पहला व्यक्ति होँगा जो इस सम्विधान को जला दूँगा पत्रकारों ने उनसे पूछा कि आप इस सम्विधान के निर्मता है और आप ही इसको जलाने की बात कर रहे है तो डॉक्टर भीमरा वंवेट करने कहा था कि इस सम्विधान से भारत के किसी नागरिक का भला नहीं होने वाला क्यों नहीं होने वाला क्योंकि जल्दी जल्दी में बनाया गया ये सम्विधान है और उन्होंने बहुत बेवसी से ये कहा था कि मेरे पास कोई चारा नहीं था इतने कम समय में सम्विधान बनाना था और अंग्रेजों की तरफ से हम को ये गवर्मेंट ओफ इंडिया रूल ये गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट का ड्राफ्ट दिया गया था हाधार उसको बनाकर और दुनिया के दूसरे देशों के सम्विधानों में से कुछ चीज़े निकाल कर ये भारत का सम्विधान तयार हो गया ये भारत के लोगों द्वारा तयार नहीं किया गया एक तरह से अंग्रेजों के बनाए गए कानून पर आधारित है तो परिनाम क्या हुआ वो सम्विधान बनने के और लागू होने के पिछले साथ सालों में ही 94 से ज़्यादा उसमें संशोधन हो गए माने सम्विधान अब ओरीजनल रहा कहा साथ साल में 94 संशोधन 60 years और 94 amendments इसका माने हर साल में लगवग 12 से 2 संशोधन उसमें हुए इसका माने इतने संशोधन किसी सम्विधान में तभी हो सकते है जब उसमें कोई बहुत बड़ी खराबी हो या कमी हो या कोई बड़ी बुराई हो वरना इतने संशोधन होने का कोई कारण नहीं है सम्विधान समा में सच्चिदारन सिना थे पंडिजवारलाल नहरू थे, सरदार बल्लब भाई पटेल थे सरोजने नाइडू थी, राजकुमारी अमरत कोहर थी ऐसे भारत के बड़े-बड़े दिगज नेता थे इनके बयानों को अगर आप पढ़ेंगे तो हैरान हो जाएंगे ये सबके सब ये कह रहे हैं अपने बयानों में कि भारत के शहीदों ने, करांतिवीरों ने जिस कल्पना से देश की आजादी की लड़ाई लड़ी है उस कल्पना को ये सम्विधान कहीं भी पूरा नहीं करता और शहीदों के सपने इस सम्विधान से पूरे नहीं हो पाएंगे ये पक्का है और उनके बयान आज हमारे सामने है 63 सालों में हमें दिखाई दे रहा है कि ये सम्विधान ना देश का बला कर पा रहा है ना समाज का बला कर पा रहा है ये एक बड़ी भारी हमसे बोल हो गई अच्छा होता हम छोटा सम्विधान बनाते लेकिन मौलिक होता अपना होता अंग्रेजों के कानून की नकल नहीं होता अंग्रेजों का कानून जो गवर्मेंट ओफ इंडिया एक वो तो हमारी गुलामी के लिए था उस पर आधारित हमारी आज़ादी का सम्विधान कैसे अच्छा हो सकता है और एक और ऐसी ही भूल हमसे हो गई वो ये कि अंग्रेज जब गए तो उन्होंने जितनी कानून बनाए थे भारत पर राज्य करने के लिए वो सारे कानून हमने जैसे के तैसे रख लिए उसमें थोड़ा भी फिर वदल नहीं किया अंग्रेजों ने 34,735 कानून बनाए थे भारत को गुलाम रखने के लिए आज़ादी के बाद भी वही 34,735 कानून चल रहे है कुछ और नए कानून हमने बनाए है वो पुराने कानूनों को ही आगे बढ़ने वाले हैं उनसे कुछ अलग नहीं अंग्रेजों का बना हुआ एक कानून है इंडियन पुलिस एक्ट 1860 में बना वही अभी तक चल रहा है अंग्रेजों का एक कानून है IPC, इंडियन पीनल कूड वो 1861 में बना आज भी चल रहा है अंग्रेजों का एक कानूने CRPC, Criminal Procedure Code वो 1861 में बना आज भी चल रहा है अंग्रेजों का एक कानूने Indian Forest Act वो अंग्रेजोंने बनाया आज भी चल रहा है अंग्रेजों का बना हुआ कानूने Land Acquisition Act वो उन्होंने बनाया आज भी चल रहा है अंग्रेजों का बना हुआ है तक भरतों गुलाम रखने के लिए बनाए वो इआज़ादी के बाद चल रहे है इसलिए कई बार हमको ऐसा लगता है कि आज़ादी तो आई नहीं है ये तो अधूरी है ये तो अंग्रेजों को हमने भगाया येकिन अंग्रेजियत को तो हम भगा नहीं पाए अभी तक अंग्रेजों के बनाए गए कानून है तो अंग्रेजियत भी इस देश में है और इसी तरह की एक भूल हम से हुई अंग्रेज आये थे तो उनकी भाषा आ भारत में मात्र एक प्रतिशत लोग अंग्रेजी जानते हैं लेकिन उपर से नीचे तक सारा काम अंग्रेजी में होता है सुप्रीम कोट में बहस अंग्रेजी में होती है सुप्रीम कोट में सुनवाई अंग्रेजी में होती है सुप्रीम कोट के फैसले अंग्रेजी में आते ना वादी अंग्रे जी जानता है ना प्रतिवादी अंग्रे जी जानता है वो अपने फैसले को समझ नहीं पाता बहस क्या हो रही है उसको कुछ मालूम नहीं पड़ पाता चुपचा बिचारा खड़ा खड़ा देखता रहता है और कानून कहता है कि हम उसके लिए न्याय कर करना हो तो अंग्रेजी आना बहुत जरूरी है भारत की सेना में भरती होना हो तो अंग्रेजी आना बहुत जरूरी है और माफ कीजेगा सिर्फ एक करोर से कम लोग हैं जो अंग्रेजी जानते हैं इस देश में तो उनके लिए तो भारत सब कुछ है और जिन 114 करोड को अंग्रेजी नहीं आती उनके लिए भारत तो बेगाना देश बना हुआ है कोई दूसरा देश बना हूँ ये भाशा भी अंग्रेजों की अभी तक हम नहीं बगा पाई ये भी हमसे भूल हो गई ऐसी कई भूले हमने आजदी के 63 वर्शों में की हैं और आजदी के पहले जो भूल हमने की है सबसे बड़ी भूल जिसका भुगतान आज तक ये देश कर रहा है एक राजा था जहांगी उसका नाम था उसने अंग्रेजों की एक कंपनी को व्यापार करने का लाइसेंस दे दिया और मैं मानता हूं कि पिछले 500 साल की सबसे बड़ी भूल होई हो गई इस इंडिया कंपनी को जहांगीर ने जब व्यापार करने का लाइसेंस दिया सन 1608 में तो शायद जहांगीर क यह भी नहीं मालूम होगा कि यह कंपनी एक दिन भारत को गुलाम बना ले गए उसने तो अंग्रेजों से व्यापार के लालच में लाइसेंस दे दिया और वही लाइसेंस हमारे लिए इतना भारी पड़ गया और इतना भारी पड़ गया कि सारा देश अंग्रेजों की गुलामी की हमने 1418 से लेकर 1757 कि इसटेंडिया कंपनी की गुलामी में हम रहे 1757 के बाद अंग्रेजसरकार कंपनी की मिलि जुलि गुलामी में हम रहे。 और 1860 के बाद तो सीधे अंग्रेजों की सरकार की गुलामी में हम आ गए और इस गुलामी में सबसे बड़ा नुकसान हमारा ये हुआ कि आर्थिक रूप से हमारी बहुत लूट हुई और अंग्रेजों ने इतना लूटा इस देश को शायद दुनिया के किसी देश के इतिहास में उसकी मिसाल नहीं मिलेगी आपको आप हैरान हो जाएंगे ये सुनकर कि अंग्रेजों ने कितना लूटा और कैसे लूटा मैं पूरा विस्तार से तो नहीं बता सकता लेकिन दो तीन आपको उधारन जरूर दे सकता हूँ इस्ट इंडिया कंपणी के अधिकारी यहां आते थे और लूट मार करते थे सबसे बड़ा अधिकारी जो इस्ट इंडिया कंपणी का भारत में होता था उसको गवर्न जर्नल कहा जाता था बाद में उसी को वोईसराय कहना शुरू किया अंग्रेजों ने तो इस्ट इंडिया कंपणी का सबसे पहला जो गवर्न जर्नल इस देश में आया उसका नाम था रॉबर्ट क्लाइब सत्रेसो सतावन की यह कहानी है वो बंगाल के राजा के पास आया था बंगाल का उस समय राजा था उसका नाम था सिराजुद दोला तो सिराजुद दोला के पास रॉबर्ट क्लाइब पहुंचा था और उसने यह कहा कि हमको बंगाल में व्यापार करने का लाइसेंस चाहिए सिराजुद दोला ने मना कर दिया कि हम आपको व्यापार करने का लाइसेंस नहीं दे सकते क्यों तो सिराजुत दौला ने कहा कि अंग्रेजों का कुछ भरोसा नहीं है यह जहां ब्यापार करने के लिए गुस्ते हैं उसी राज्जी पर कब्जा कर लेते हैं इसलिए मैं मेरे राज्जी में अंग्रेजों को नहीं आने दूंगा उसने मना कर दिया तो रोबर्ट जिको जीत लूँगा और उसके बाद मेहां पर व्यापार करूँगा तो सिराजुत दौला ने कहा ठीक हमला करके देख लो अगर तुम विजई हो गए तो बंगाल तुम्हारा है और मैं विजई हुआ तो तुमको बंगाल से बगा दूँगा और जाना पड़ेगा इस मैदान है कलकत्ता के नजदीक में मैदान है वहां पर युद्ध तय हुआ और 23 जून 1757 को प्लासी का युद्ध हुआ ऐसा हम इतिहास में पढ़ते हैं लेकिन जब दस्तावेज देखना शुरू किया मैंने तो पता चला कि 23 जून 1757 को प्लासी के मैदान में कोई अंग्रेजों ने सिराजुद दौला को चुनौती दी थी युद्ध की तो सिराजुद दौला की सेना जब आई युद्ध के लिए तो अंग्रेजों की सेना से वह बहुत बड़ी थी यह जो रोबर्ट क्लाइब था अंग्रेजों की सेना का सेना पती इसके पास सिर्फ सा तीन सो सैनिक और भारतिय सेना के 18,000 सैनिक युद्ध में कौन जीतेगा तो आप कहेंगे भारत की सेना जीतेगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्या कि जब रॉबर्ट कलाइब ने देखा कि मेरे सामने तो इतनी बड़ी सेना है और रॉबर्ट कलाइब की सेना तो बहुत छोटी सी है तो उसने युद्ध का पैतरा बदल दिया और उसने एक चाला की की और चाला की क्या की कि अपने एक आदमी उसने सिराजुद दौला की सेना में बेजा और उस आदमी को ये कहा कि तुम जाकर ये पता लगाओ कि सिराजुद दौला की सेना में कौन व्यक्ति है जिसको र सिराज़त दोला की सेना में पता करने तो सिराज़त दोला की सेना का सेना पती था मीर जाफर वो पैसे का थोड़ा लालची था और कुरसी का भी लालची था तो मीर जाफर के पास जब ये गया सेनिक अंग्रेजों वाला तो मीर जाफर को उसने एक प्रपोजल दिया एक प्रस्ताओ दिया कि मीर जाफर तुम अंग्लेजों से मिल जाओ तो हम तुम को बंगाल का राजा बना देंगे तुम अभी तक सेना पती हो हम तुम को राजा बना देंगे मतलब सीध हैसा यह है कि मीर जाफर को प्रपोजल दिया गया कि तुम डिफेंस मिनिस्टर हो हम तुम को प्राइम मिनिस्टर बना देंगे तुम हमारे साथ मिल जाओ तो मीर जाफर ने कहा मुझे क्या करना पुलेगा तो अंग्रेजों के सेनापती रोबर्ट क्लाइब ने कहा तुम को एक ही कामकरना है युद्ध करना हमारे उपर हमला नहीं करना तो क्या करना लोट क्लाभ में ओस्यtum तुम टुमारे जनिकों को बोलो कि Communist नहीं अ पर हम अ-पर्पण कराने तुमारी सेना से तो तुमारी सेना मिल जाएगी मिलकर मीर्जाफ़ और रोबर्ट क्लाइब सिराज़ दौला का मर्डर कर देंगे, हत्या कर देंगे और सिराज़ दौला मर जाएगा, फिर तुमको राजा बना देंगे तो मीर जाफर तयार हो गया, उसको लालच आ गया और अंग्रेजों ने उसको यह भी कहा कि एक कोटी सुन मुद्राएं भी देंगे तो सुन मुद्राओं के लालच में और लाजा बनने के लालच में वो पिखल गया, फिसल गया उसने अंग्रेजों से एक संधी कर ली और उस संधी के आधार पर अठारे हजार सेनिकों के सेनापती मेर जाफर ने साड़े तीन सो अंग्रेजी सेनिकों के सामने सरेंडर कर दिया और अंग्रेजों के साड़े तीन सो सेनिकों ने अठारे हजार सेनिकों के उपर जीत हासल कर ली अभी अठारे हजार सेनिक और अंग्रेजों के साड़े तीन सो सेनिक मिलकर एक हो गए और इन्हों में प्लैन बना लिया कि सिराजुत दौला को मार देना है तो सिराजुत दौला को मारने के लिए ये प्लासी के मैदान से चले गोड़े पर सवार होकर तो रौबर्ट क्लाइब आगे आगे था साड़े तीन साथ उसके सेनिक पीछे थे और उसके पीछे अठारे हजार सेनिक थे और उन्हीं मेर जाफर भी था तो ये सब गोड़े पर चड़कर गए कहा गए मुर्शिदाबाद नाम के एक शहर तक गए क्योंकि उस जमाने में राज़दानी मुर्शिदाबाद थी बंगाल की और राजा जो था वो मुर्शिदाबाद में रहता था तो रौबर्ट क्लाइब ने अपनी डाइरी में लिखा है कि मैं मेरे सेनिकों के साथ भारत के 18,000 सेनिकों को बंदी बनाकर चल रहा था गोड़े पर में आगे आगे बैठा हुआ था भारत के सेनिक मेरे पीछे पीछे चल रहे थे और सड़क पर रास्ते के दोनों तरफ भारत के हजारों लोग हमारा जुलूस देख रहे थे और रॉबर्ट क्लाइब ने एक बात यखी अपनी ढायरी में कि जो भारत के लोग मेरे जुलूस देख रहे थे वो मेरे जुलूस पर तालिया बजा रहे थे और जो भारत के सेनिकों को मैंने बंदी बनाया है वो आग्याकारी सेनिकों की तरह सिर जुका कर चले जा रहे थे फिर वो कहता है काश एक भी भारतवासी ने मुझे पथर उठा के मारा होता तो मैं उसी दिन मर गया होता और भारत का इतिहास उसी दिन बदल गया होता लेकिन ये भारत वासी पत्थर नहीं मारते हैं ये तालियां बजाते रहते हैं और अंग्रेजों का स्वागत करने के लिए सड़के दोनों किनारे खड़े होते रहते हैं ये बहुत दर्दनाक वाक्य है रोबर्ट लेग खुद लिकरा है कि भारत के हजारों लोग सड़के किनारे खड़ेों के तालीब जा रहे हैं और 18,000 सैनिक अंग्रेजों के सामने सिर जुका के चले जा रहे हैं अगर किनारे खड़े नागरिकों ने और सैनिकों ने मिलकर रोबर्ट कलाइब को दबोच लिया होता या पत्थर मार दिये होते एक एक पत्थर भी उठा के मार दिया होता तो 18,000 पत्थर में तो रोबर्ट कलाइब का कचुमर निकल गया होता और इस्ट इंडिया कमपनी का सामराज ये उसी दिन इस देश में समाप्त हो गया होता लेकिन हम वो नहीं कर पाए और देश का इतिहास दूसरी दिशा में चला गया राबर्ट कलाइब और मीर जाफर मुर्शिदाबाद पहुँचकर सिराज दौला की हत्या कर दी सिराज दौला की हत्या करने के बाद मीर जाफर का एक बतीजा था मीर कासिम उसको राजा बना दिया थोड़े दिन के लिए फिर मीर कासिम को हटा दिया फिर मीर जाफर को राजा बना दिया और एक दिन रॉबर्ट कलाइब ने मीर जाफर को मरवा दिया और खुद वो बंगाल का राजा बनकर इस्ट इंडिया कमपनी का सामराज इस्थापित करके चला गया इतिहास की ये बहुत बड़ी भूल है जिसको च्छमा नहीं किया जा सकता हमारे पुर्खों की ये भूल जिसने हमको ढ़ाई सो साल गुलामी में डाल दिया ये च्छमा करने योग नहीं है जिन्दगी में कुछ गलतिया होती है जिनको च्छमा किया जा सकता है लेकिन कुछ भूले होती हैं जिनको चमा नहीं किया जा सकता अंग्रेजी में एक शब्द होता है हिमालेयन ब्लेंडर हिमाले जैसी बड़ी भूल शायद ये वही थी जो हमसे हो गई और उसके चलते इस्ट इंडिया कंपनी का सामराज इस्थापित हो गया और उसके बाद र बंगाल का गवर्नर जैनल बनके और उसने लूटा बंगाल को लूट कर धनिकत्था किया सोना चांदी हीरे जभारत और जब भरपूर मात्रा में धनिकत्था हो गया तो लंदन चला गया लंदन की पार्लेमेंट में उसको एक बार पूछा गया कि तुम भारत से क्या पूछा गया कितने लेके आए तो रॉबर्ट क्लाइब ने जवाब दिया कि मैंने गिना तो नहीं है लेकिन अंदाज बता सकता हूं और वो अंदाज क्या है तो वो कहने लगा कि भारत से सोनी के सिक्के चांदी के सिक्के हीरे जवारत लाने के लिए मुझे पानी के 900 जहाज किराय पर लेने पड़े इतना धन और संपत्ती में भारत से लेके आया है फिर उसको पूछा गया यह जहाज कितना बड़ा तो वो कहता है कि एक जहाज में कम से कम 60-70 मीट्रेक टन सोनी के सिक्के आ सकें इतना बड़ा तो 60-70 मीट्रेक टन में हजार किलोग्राम होते हैं त इतना बड़ा एक जहाज और ऐसे 900 जहाज भरके वो यहां से ले गया तो आप कल्पना करिए कितना लूटा भारत को और यह रॉबर्ट क्लाइब अकेला लूटे रहा नहीं था भारत को लूटने वाला रॉबर्ट क्लाइब आया लूट कर चला गया उसके बाद वारेन केनिंग करजन लिलित गो और विलियम वेंटिंग दलहाजी और अंतिन गवर्नर जर्नल जो उनका जिसको हम माउंट बेटन कहते हैं तो रॉबर्ट क्लाइब से लेके माउंट बेटन तक 84 गवर्नर जर्नल आए और सब ने लूटा है इस भारत को किसी ने छोड़ा नहीं है अंतर इतना है कि रॉबर्ट क्लाइब ने कुछ जादा लूटा दूसरे उतना नहीं लूट पाए लेकिन लूटते ही रहे हैं और यह लूट का धन इंग्लेंड ले जाते रहे हैं हम लोगों ने यह 84 गवर्नर जर्नलों द्वारा लूटा गया भारत से जो धन है उसका एक अनुमान लगाया है पूरा पक्का तो पता नहीं चल पाता लेकिन एक अनुमान है और वो अनुमान है कि करीब 300 लाख करोड रुपाई की संपत्ती इन अंग्रेजों ने लूटी है भारत देश से 300 लाख करोड इतना बड़ा धन और संपत्ती यहां से लुटा एक छोटी सी बोल हुई जहांगीर से उसने अंग्रेजी कंपनी को व्यापार करने का लाइसेंस दिया दूसरी बोल हम से हुई कि रॉबर्ट क्लाइब जैसे अंग्रेज को हमने पत्थरों से मार नहीं डाला बल्कि उसके जुलूस का तालियां बजाकर स्वागत किया और ये दो भूलें इतनी भारी पड़ गई पूरे देश को कि अंग्रेजों का सामराजी 200 वर्षों तक चल पड़ा आपके मन में और एक प्रशना आएगा कि क्या इसके अलावा और भी कुछ भूलें होई हमसे हां होई जब इस इंडिया कंपनी को व्यापार करने का लाइसेंस मिल गया और जहांगीर नाम के राजा ने वो लाइसेंस दे दिया तो जहांगीर थोड़े दिन के बाद मर गया और जहांगीर के इस्थान पर फिर एक दूसरा मुगल बाश्या आ गया और उसका नाम था औरंग जेब औरंग जेब ने जब सब्ता समाली इस देश में तो अंग्रेजों के साथ उसका जबर्जस युद्ध हुआ और सन 1688 में औरंग जेब ने पूरी इस्ट इंडिया कमपनी की सेना को पराजित कर दिया और इस्ट इंडिया कंपनी पूरी तरह से हार गई और औरंग जेब की शरना गती उन्होंने स्विकार की और इस्ट इंडिया कंपनी के अधिकान सुसेनिकों को औरंग जेब ने मार डाला युद्ध में औरंग जेब के बारे में आप से ना पूरी तरह से परास्त हुई तो औरंग जेब के पास वो अंग्रेजों के अधिकारी गए और माफी मांगी औरंग जेब से और कहा कि हम को आप माफ कर दीजे हम दुबारा कभी आपके उपर हमला नहीं करेंगे बस हम को भारत में रहने की परमीशन फिर से दे दीजे औरंग जेब के पहले जहांगीर ने लाइसेंस दिया और औरंग जेब ने उस लाइसेंस को मना कर दिया कि मैं इसको नहीं मानता जहांगीर से गलती हुई वो गलती मैं नहीं दोरा सकता और मैं अंग्रेजों की कमपनी का लाइसेंस में रस्त करूँगा और आपको मारके वापस इंग्लेंड बेस दूँगा तो अंग्रेज घबरा गए परेशान हो गए औरंगजेब के सामने गए तेरोनों में गिर गए रोने लगे पीटने लगे चाती उसके सामने थोड़ी देर में औरंगजेब द्रवित हो गया और उसने का अच्छा जाओ तुम्हें माफ किया और इस्ट इंडिया कमपनी को फिर से लाइसेंस रिन्यू कर दिया उसने और ये भूल फिर औरंगजेब कर गया कि 1685 में जब अंग्रेज पराजित हो गए तो फिर अंग्रेजों को भगाई देना चाहिए था इस देश से और लाइसेंस रिन्यू नहीं करना चाहिए था लेकिन वो लाइसेंस फिर रिन्यू हो गया और फिर इस्ट इंडिया कमपनी हावी हो गई और फिर इस देश में उन्होंने अपना सामराज्य और व्यापार इस्थाफित कर लिया यह और एक बड़ी बूल हो गई एक बूल सिराज़त दौला के समय में एक बूल जहांगीर के समय में एक बूल यह और अंग जेब के समय में उसके बाद और एक बूल हुई हमारे भारत देश में इस्ट इंडिया कमपनी के खिलाफ सबसे ताकतवर तरीके से लडने वाले कई राजा थे जिन्होंने अपना एक समूँ बनाया था एक बहुत बहादुर मराठा सामराजी के एक मालिक हुआ करते थे उनका नाम था जस्वंत राय होलकर उनकी सेना ने बहुत सारे भारती राजाओं को मिलाकर एक बड़ी सेना तयार की थी और जस्वंत राय होलकर का ये संकल्प था कि अंग्रेजों को मार के भगा देना इस देश में से और उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ एक निरनायक लड़ाई लड़ने का फैसला किया था और ये निरनायक लड़ाई 1805 की बात है 1805 में जस्वंत राय होलकर ने सिंदिया सामराज की सेना को मिलाकर एक बड़ी सेना बनाई थी और पंजाब में एक महराजा हुआ करते थे रणजीत सिंग उनके सामने एक प्रस्ताव भेजा था कि हम तीनों राज्य मिलकर अगर अंग्रेजों से मुकाबला करेंगे तो अंग्रेजों का खात्मा हो जाएगा और अंग्रेजों को भारत से भागना पड़ जाएगा तो उसके लिए उन्होंने एक संधी करने की कोशिश की थी लेकिन दुर्भाग इस देश का ये था कि वो संधी नहीं हो पाई जस्वंत्राए होलकर की सेना पंजाब में बियास नदी के पास तक आ गई थी अंग्रेजों से लडने के लिए और संधिया परिवार की और संधिया सामर Argent जी की सेना को उसमें आकर मिलना था लेकिन अंग्रेजोंने चाला की करके संधिया के साथ एक अलग समझगता कर लिया सिंदिया परिवार में एक राजा हुआ करते थे दौलत राव सिंदिया उन्होंने अंग्रेजों के साथ एक एग्रिमेंट कर लिया संदी कर ली और उसमें अंग्रेजों ने उनसे बचल ले लिया कि आपकी सेना कभी भी हमारे खिलाफ युद लोलने के लिए किसी के साथ नहीं जाएगी तो दौलत राव सिंदिया का ये समझोता जस्वांत राय होलकर को भारी पड़ गया तो सिंदिया की सेना वहां नहीं आई और इसी तरह से अंग्रेजों ने महाराजा रंजीत सिंग के साथ एक अलग से समझोता कर लिया और महाराजा रंजीत सिंग की सेना से वचल ले लिया कि वो भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए किसी का सायोग नहीं करेंगे तो महराजा रंजीत सिंग की सेना भी नहीं आई सिंदिया की भी सेना वहां नहीं पहुँची और खाली जस्वंत राय होलकर की सेना पहुँची और उसने जब देखा कि दोनों राज्यों की सेना वहां नहीं है तो भाई बहुत परेशान हो गया फिर भी उसने बहादरुई से अंग्रेजों का मुकाबला किया और अंग्रेजों को मुकाबला ही नहीं किया पराजित किया और पराजित करके वो वहाँ से फिर वापस लोटा लेकिन वो बहुत निराश हो गया और उसके मन में हमेशा एक बात थी कि भारत के ही राजा भारत की रक्षा करने के लिए अंग्रेजों के खिलाफ अगर अपनी सेना नहीं दे सकते तो कौन विदेशी आकर भारत की रक्षा करेगा और उसने अपने मन में ये बना लिया कि अब तो शायद भगवान भी भारत की रक्षा नहीं करेगा जब भारत के राजा अपनी सेना को अंग्रेजों के खिराफ लड़वाने को तयार नहीं है तब तो भगवान की ही मरजी ऐसी है और वो निराश हो के वहां से लट गया और उसके बाद जानते हैं क्या हुआ जिन अंग्रेजों ने महराजा रंजीत सिंग के साथ समझोता किया था उनी अंग्रेजों ने महराजा रंजीत सिंग का सामराज खतम करा दिया और अंग्रेजों का कब्ज़ पूरे पंजाब पर हो गया महराजा रंजीत सिंग के हाथ में जब तक ताकत थी अंग्रेजों ने उसका उप्योग किया और जैसे ही महाराजार अंजीत सिंग की ताकत कम होना शुरू होई 1848 की आते-आते अंग्रेज पूरे पंजाब पर हावी हो गए और पूरा पंजाब अंग्रेजों के कबजे में चला गया बात में महराजर रंजीत सिंग की मृत्यू हो गई उनकी मृत्यू के बाद उनके बेटे को अंग्रेज पकड़ ले गए यहां से और लंदन में ले जाकर उसको कैद कर दिया और महराजर रंजीत सिंग की जो धरम पत्नी थी श्रीमती जिंदा कौर उनको पकड़कर अंग्रेज ले गए उनके राज्य से और बनारस में दरदर की ठोकरे खाते हुए उनका अंतिम शरीर बीता नहीं अंतिम समय बीता तो महरानी जिन्दा कोर जो पंजाब की महरानी थी और महराजा रंजित सिंग का बेटा राजा दिलीप सिंग जो महराजा होना चाहिए था पंजाब का ये दोनों को अंग्रेजों ने बहुत बुड़ी दुरदशा की थी और महराजा दिलीप सिंग को तो लंडन में ले जाकर अंग्रेजों ने जबर जस्ती एक अंग्रेज लरकी से उनकी शादी करा दी और उनको हिंदू से इसाई बना दिया और उसके बाद राजा दिलीप सिंग को आने नहीं दिया अंग्रेजों ने और जानते हैं अंग्रेजों ने क्या कर दिया कि राजा दिलीप सिंग को लंदन में बंदी बनाके महरानी जिन्दा कोर को बनारस में निर्वासित कराके महराजा रंजीत सिंग के खजाने का सबसे कीमती तवफा जिसको आप कोहिनूर हीरा कहते है वो अंग्रेज छीन कर ले गए और वो कोहिनूर हीरा अंग्रेजों की महरानी के मुकुट में जला रहता है और आज तक अंग्रेजों के ही कबजे में है भारत में वापस नहीं आया उस कोहिनूर हीरे की कीमत दुनिया के जोहरी लगाते हैं और वो बोलते हैं कि इसकी इसकी कीमत ये बेमूल है, बेमिसाल है, अन्मूल है तो हमारा सबसे अन्मूल हीरा कुएनूर अंग्रेजों ने लूटा और वो यहीं से लूटा था पंजाब राजी से लूटा था और महराजा रंजीत सिंग के खजाने से लूटा था क्योंकि महराजा रंजीत सिंग का खजाना 1850 तक आते आते अंग्रेजों के कबजे में आ चुका था और उनका बेटा दिलीप सिंग अंग्रेजों के कंट्रोल में था वो कुछ कर नहीं सकता था बैस रोता बिलखता वो अपनी दुरदशा पर आसू बहाता रहता था आज तक वो हीरा महरानी के मुकुट में है और अंग्रेजों के देश इंग्लेंड में लंदन के एक म्यूजियम में रखा हुआ है आप कभी चाहे तो जाकर उसको देख सकते है मैं थोड़े दिन पहले गया था उस हेरे को देखने के लिए बहुत कोशिश की मैंने कि इसका मैं फोटो उतार लूँ लेकिन अंग्रेजों ने वो फोटो नहीं उतारने दिया मुझे मेरा कैमरा वही रखवा लिया मेरा मुबाइल बाहर रखवा लिया उसका फोटो नहीं उतारने दिया और वहार रहने वाले जो भारतवासी है उनको मैंने कहा कि आप तो 20 साल से 5 साल से 30 साल से यहा रहते हैं कि आप कभी ऐसा नहीं कर सकते है कि इसका एक फोटो उतार के दे दे तो कहने लगे जब यह हीरा हमारा था तब तो यह हो सकता था अब तो अंग्रेजों के कबजे में है तो हम भूली जाएं तो अच्छा है ये हमारी मानसिता बन गई है जो भारतवासी इंग्लेंड में रहते है उनकी ये हैसियत हो गई है कि वो कहते है कि इसको तो भूली जाएं तो अच्छा है तो अंग्रेजों ने कोईनूर लूटा यहां से, अंग्रेजों ने कितने खजाने लूटे हैं यहां से और किस तरह से दुर्धशा हुई है हमारे देश की, यह उसकी छोटी-छोटी बाते हैं, हमने कुछ भोले की है इतिहास में, और उसमें से एक बड़ी भूल, कि हम मिलकर अंग्रेजों से नहीं लड़े भारत में 565 राजा थे अंग्रेज बहुत छोटे थे उनके सामने आपको सुनकर हैरानी होगी कि एक साथ सारे अंग्रेजों को अगर खड़ा कर दिया जाए पूरे भारत में तो उनकी संख्या कुल मिलाकर 52,000 के आसपास थी आप ही सोचो 52,000 अंग्रेजों को अगर 22 करोड हिंदुस्तानी चाहते तो चीटी की तरह से मसल सकते थे एक दिन में लेकिन वो हम नहीं कर पाए क्यों नहीं कर पाए ये जो 22 करोड भारत वासी थे ये 565 रियासतों में बटे हुए थे हर रियासत का एक राजा था वो दूसरे राजा से नफरत करता था दूसरा राजा तीसरे से नफरत करता था तीसरा चौथे से नफरत करता था राजाओं में आपस में एकता नहीं थी उन्होंने आपस में समबाद नहीं किये उन्होंने आपस में कोई संगठन नहीं बनाया नहीं तो अंग्रेजों का सामराजितों कभी बनी नहीं पाता इस देश में तो इतिहास से जो हमें सबक सीखना है वो ये कि अगर हम बटे हुए रहेंगे तो हम कभी भी विदेशियों का मुकाबला नहीं कर पाएंगे चाहे कितने ही थोड़े विदेशी हमारे उपर हमला करें और अगर हम संगठित रहेंगे तो कोई विदेशी की हिम्मत नहीं है जो हमारी तरफ आख उठा कर देखे कभी भी हमारे आपस की दीवारे इतनी बड़ी ना हो जाएं कि हम अलग अलग हो जाएं जैसे हमारे राजाओं ने गलती की वो गलती हम भविश्य में ना करें तो आने वाला समय कुछ और होगा और एक नया इतिहास इस देश में लिखा जाएगा तो ये जो बाते मैंने आज आपके सामने कहीं है इनके पीछे एक ही बात है जिसके लिए मैं आपके सामने ये कोशिश कर रहा हूं समझाने की कि हम भारत स्वाबिमान की तरफ से एक बड़ा वियान चला रहे हैं आने वाले समय में हमारी ताकत बढ़ने वाली है अभी काफी हुई ताकत अगर संगठित नहीं रहेगी तो किसी काम की नहीं रहेगी मैंने कहा ना 22 करोड भारतवासी थे और 52,000 अंग्रेज थे 52,000 अंग्रेज 22 करोड पर 500 साल राज्ज कर गए वो एकी कारण से कि हम बटे हुए थे विभाजित थे हमारा संगठन नहीं था आपस में संबाद नहीं था एकता नहीं थी इसलिए वो हमारे उपर राज कर गए और जिस दिन हम संगठित होकर खड़े हो गए तो अंग्रेजों को यहां से भाग जाना ही पड़ा एक अच्छी घटना भी मुझे आपको सुनानी है कि अंग्रेजों के खिलाफ जब हमारे राजा एक दूसरे के अलग-अलग थे तो अंग्रेजों के खिलाफ संगठन भी बना इस देश में और वो संगठन बनाने का काम 1857 में हुआ नाना साब पेश्वा की अगवाई में पेश्वाउं की रियास्त थी और नाना साब पेश्वा के पिता उसके मालिक थे अंग्रेजों ने उनके साथ चाला की और गद्दारी की थी और उनको उनकी रियास्त से बेदखल कर दिया था और नाना साब पेश्वा को अंग्रेजों के कारण पूना छोड़कर बिठूर नाम के एक छोटे से इस्थान में रहना पड़ा था बिटूर कानपुर के पास एक छोटा सा गाओं है नाना साब पेश्वा बहां के रहने लगे थे रात दिन उनके दिल में एक ही कसक थी कि मेरा राज्य अंग्रेजों ने छीन लिया है ऐसे ही भारत के सभी राज्यों को अंग्रेजों ने छीन लिया है तो नाना साब पेश्वा ने सब राज्यों को संगठित करना शुरू किया और एक राज्य से दूसरा दूसरे से तीसरा तीसरे से चौथा हर राजा के पास जाकर संगठन बनाना शुरू किया दीरे दीरे संगठन बहुत बड़ा होने लगा और उस संगठन की तरफ से ये तैह हो गया कि एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ लड़ेंगे और अंग्रेजों को मार के भगा देंगे इस देश में से क्योंकि उनकी ताकत बड़ी नहीं है अगर हम संगठित हो जाएं तो ये नाना साथ पेश्वा को समझ में आ गया उन्होंने संगठन खड़ा कर लिया ताकत इकठी हो गई अब उस संगठन की तरफ से एक ऐलान किया गया वो ये कि एक साथ पूरे भारत की पाँच सो पैंसट रियासतों में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत होगी और वो बगावत का दिन तै किया गया वो था 31 मई 1857 और नाना साथ पेश्वा ये संगठन बनाने का काम कर रहे थे 1853 से तो 1853 से 1857 चार साल में देश में एक बड़ा संगठन उन्होंने खड़ा कर दिया और उस संगठन की तरफ से गोशना हुई कि 31 मई 1857 को पूरे देश में एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध होगा और अंग्रेजों को मार काट के हिंदुस्तान से खतम कर दिया जाएगा और आपको मैंने बताया कि ये बहुत संभव था क्योंकि अंग्रेजों की संख्या बहुत कम थी मात्र बावन हजा तो ये संभव था और ये हो जाता लेकिन वहाँ पर एक छोटी सी फिर भूल हो गई और वो भूल क्या हुई हमारे देश में एक बहुत क्रांतिकारी तेजस्वी उत्साही क्रांतिवीर नौजवान थे उनका नाम था मंगल पांडे वो अंग्रेजों की सेना में नौकरी करते थे बहरकपुर नाम के इस्थान पर उनकी पोस्टिंग थी तो उनको एक दिन किसी ने ये बता दिया कि सेना में जो कार्तूस इस्तेमाल किये जाते हैं उन कार्तूसों को चलाने के लिए मूँ से खोलना पड़ता है और उसमें गाई की चर्वी लगी होती ये मंगल पांडे को किसी ने बताया मंगल पांडे को विश्वास नहीं हुआ तो उन्होंने कहा कि मैं मेरी आँखों से देखना चाहता हूँ तो जिस व्यक्ती ने उनको ये जानकारी दी उसने ले जाकर दिखा दिया कि चर्वी वाले कार्तूस कैसे तयार होते हैं तो मंगल पांडे का गुसा आस्मान फाड़ गया वो ज़्यादा कट्टर भारतिये थे गाई के प्रेमी थे गोरक्षा के मानने वाले थे उनके परिवार के लोग भी गोरक्षा को मानने वाले थे उनको जब पता चला कि गाई की चर्वी के कार्तूस बनते हैं इसका माने गाई का कतल किया जाता है फिर उसकी चर्वी से कार्तूस बनाए जाते हैं और वो हमको मूँ से खोलने पड़ते हैं तो हमारा तो धर्म रष्ट हो रहा है तो उन्होंने तै कर लिया कि इन अंग्रेजों को सबक सिखाना है तो वो भी नाना साहब पेश्वा के संगठन में शामिल हुए और नाना साहब पेश्वा ने तारीख तै की थी कि 31 माई को एक साथ पूरे देश में विद्रो होगा लेकिन मंगल पांडे ने वो 31 माई का इंतजार नहीं किया उन्होंने 29 मार्च 1857 को ही बगावत शुरू कर दी अकेले तै हुआ था कि पूरे देश में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत होगी 31 माई को उससे काफी पहले 29 मार्च को ही उन्होंने बगावत कर दी और उन्होंने क्या किया एक अंग्रेज जदिकारी था उसका नाम था मेजर हूसन उसको गोली मार दी मंगल पांडे ने बेरकपुर में और भरी सभा में गोली मारी सेना की परेड होने के लिए सैनिक मैदान में खड़े थे मेजर हूसन कुछ आदेश दे रहा था मंगल पांडे ने मेजर हूसन को एक सवाल पूछा कि क्या हमको जो कार्तूस दिये जाते हैं उसमें गाई की चर्बी मिली होती है तो मेजर हूसन ने कोई जवाब नहीं दिया फिर मंगल पांडे ने पूछा क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं हमको जो कार्तूस दिये जाते हैं उसमें गाई की चर्बी मिली होती है मेजर हूसन ने नहां कहा नहां कहा बस सीसी पे गुसा आगया मंगल पांडे को तो मंगल पांडे के पास अपनी बंदूक थी गोली उन्होंने मेजर हुसन को मार दी जैसे मेजर हुसन मरा और गिरा तो उसके नजदीक में एक अंग्रेज अधिकारी खड़ा था उसका नाम था करनल वाग वो जपटा मार के मंगल पांडे को पकड़ने के लिए आगे बढ़ा मंगल पांडे ने दूसरी गोली उसको मार दी और वाग भी वही डेर हो गया उसके बाद एक तीसरा अंग्रेज अधिकारी आगे बढ़ा और मंगल पांडे ने बंदूक के आगे का वो होता ना छुरा लगा हुआ वो उसके पेट में गुसेर दिया और वो भी धराशाई हो गया तीन अंग्रेज अधिकारी वहां मर गए तड़प तड़प कर उसके बाद मंगल पांडे चिल लाया और उनके जो सहयोगी सहनिक थे और कहा कि मैं अकेला अगर तीन अंग्रेजों को मार सकता हूँ तो तुम सब मिलकर कितने अंग्रेजों को मार सकते हो उठो आगे बढ़ो क्रांती का समय आ गया जितने अंग्रेज अधिकारी हैं इन सब को मार दो यहां पर लेकिन मुश्किल यह हो गई कि बाकी जो सेनिक थे उन्होंने कहा कि हमने तो 31 मई का संकल्प लिया हुआ है और आप अभी हमसे क्या रहे हो क्रांती करने को सारे देश में 31 मई को क्रांती होगी और आप कहते हो आज ही करो तो वो धरम संकट में थे कि नाना साथ पेशवा के संगठन से चूंकि जुड़ चुके है तो संगठन का आदेश माने या मंगल पांडे का आदेश माने इसी उधेर बुन में वो कुछ नहीं कर पाए किंग करतब वे भिमूर हो गए और उतनी देर में अंग्रेजों की फौज आ गई और अंग्रेजों की फौज ने मंगल पांडे को पकड़ लिया और मंगल पांडे ने कोशिश की कि वो अपने को गोली मार के खतम करें लेकिन वो गोली उनके शरीर को छूती हुई निकल गई वो जीवित रह गई अंग्रेजों ने फिर उनके खिलाफ मुकदमा चलाया कोट मार्शल हुआ और आठ अपरेल 1857 को मंगल पांडे को फांसी पे चड़ा दिया अंग्रेजों ने और आठ अपरेल 1857 को जब मंगल पांडे को फांसी हो गई तो सारे देश में ये खबर आग की तरह से फैल गई मंगल पांडे की सेना के जो सैनिक थे उनके सहे होगी उन्होंने छोटे छोटे समूह बना लिए और वो समूह के रूप में गाउं गाउं गूमना शुरू कर दिया और 31 मई को जो करांती होने वाली है उस करांती की तैयारी में वो सब लग गए लेकिन फिर एक छोटी सी भूल हो गई कि जो सैनिक गाउं गाउं गूमकर करांती की तैयारी में लगे हुए थे वो सब को बता रहे थे 31 मई को करना 31 मई को करना 31 मई को करना है लेकिन यहां मेरट हमारे नजदीक में है यहां मेरट में कुछ आती उत्साही नौजवानों ने कहा 31 मही तक कौन इंतजार करेगा अभी करना तो मेरट में 10 मही को करानती शुरू हो गई और मेरट में जो भारतिय सैनिक थे अंग्रेजों की सेना में उन्होंने बगावत करके अंग्रेजों के घर जला दिये और जो अंग्रेज थे उनको मार डाला और फिर वो सैनिक मेरट से दिल्ली चले गए और दिल्ली जाकर उन्होंने ये कहना शुरू किया 31 मही तक कौन इंतजार करेगा अभी करो तो दिल्ली के सैनिक भी उनकी हां में हां मिला के 12 मही को दिल्ली में करांती हो गई फिर 13 मही को दिल्ली के पडोस में हो गई और ऐसे करके वो 31 मही सबको भूल गई और उसके पहले ही सारा खेल शुरू हो गया अब इसमें गड़बर क्या हुई कि उस जमाने में कम्मिनिकेशन तो था नहीं टेलीफोन का कम्मिनिकेशन तो था नहीं टेलीग्राम का कम्मिनिकेशन था नहीं रेडियो का उस जमाने में सूचनाओं को पहुँचाने के लिए एक-एक व्यक्ती गाउं गाउं जाता था तो पहले सूचना पूरे देश में गई थी 31 मई की अब बाद में ये मेरट में और डिली में जब करांटी हो गई तो कौन ये सूचना पहुचाए जाकर गाओं गाओं कि सबकुछ 14 मई को ही करना या 15 मई को करना है तो कुछ जगे हुआ और कुछ जगे वो 31 मही का इंतजार हुआ अंग्रेजों को इस बीच में समय मिल गया और उस पूरी क्रांथी को एक तरफ जो सफल होने वाली थी तीन महिने में ही अंग्रेजों ने उसको दबा दिया और अंग्रेजों ने अपनी बहुत सारी सेना मंगाली बाहर से फिर से उनकी सेना आ गई और इस क्रांथी को पूरा दबा दिया और जब ये क्रांथी दबी तो जिस बिठूर में नाना साथ पेश्वाने संकल्प लिया था देश को आज़ाद कराने का उस बिठूर के 24,000 लोगों को अंग्रेजों ने गर्दन से काट दिया बिठूर में तीन महीने के छोटे बच्चे से लेकर 90 साल के बुजर्ग तक किसी को अंग्रेजों ने जिंदा नहीं छोड़ा सब को अंग्रेजों से काटा और दीरे दीरे सारे करांतिवीरों के घर परिवारों को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया और दुर्भा के उस समय ये भी हुआ कि भारत के कुछ राजाओं ने अंग्रेजों की मदद कर दी उसमें और अपनी सेना अंग्रेजों को दे दी ऐसे भारत के 20 राजा हुए उस समय जिनोंने अंग्रेजों को मदद करके सेना दे दी और उसी में फिर अंग्रेज जीत गए और भारत 1857 में ही आज़ाद हो जाता उसके बाद फिर हमको लगबग 90 साल इंतजार करना पड़ा और 1947 में जाकर आज़ाद हुआ एक बार मौका आया हम 1757 में आज़ाद हो जाते जो रॉबर्ट कलाइब को पत्थरों से मार दिया होता दूसरा मौका आया उसके भी पहले 1688 में जब औरंग जेब ने अंग्रेजों को पराजित किया हम तब भी आज़ाद हो जाते तीसरा मौका आया जब 1805 में जस्वंत राय होलकर महराजा रंजीत सिंग और दौलत राव सिंदिया की सेनाएं मिल जाती और अंग्रेजों को पराजित करते तो हम 1805 में आज़ाद हो जाते लेकिन ये तीनों मौके हमें गवाने पड़े फिर 1857 में ये शुरू हुआ उसमें भी हमारी जल्दवाजी में अति उत्सह में हम नहीं कर पाए और फिर अंत में जाकर 1947 में ही आज़ाद हो पाए तो इस पूरी कहानी से एक ही बात पता चलती है कि संगठन का निर्देश और संगठन का आदेश अगर हम पालन ना करें तो भारत की आज़ादी 90 साल पीछे चली जाती है 90 साल सुतंतरता के लिए संगर्श करना पड़ता है और लाखों शहीदों की कुर्बानी देनी पड़ती है इसलिए मैं आपसे विनम्रता पूरवक यही कह रहा हूँ कि हम भारत स्वाविमान के लोग आगे बढ़ रहे हैं हमारा संगठन बढ़ रहा है तो आप ध्यान रखना कि संगठन का आदेश और संगठन का निर्देश बहुत महत्तुपूर होता है अगर आपने उसको ध्यान नहीं दिया तो आने वाले समय में हमारे सामने भी यही हो सकता है जो नाना साहब पेश्वा के सामने हुआ था या बाकी करांतिवीरों के सामने हुआ था इसलिए हमारे संगठन से जो आदेश आएगा जो निर्देश आएगा उसी का पालन पूरी ताकत के साथ हम करेंगे उसमें अपना उत्साह और अपना अती उत्साह नहीं जोडेंगे नहीं तो फिर गड़बड हो जाएगी आने वाले समय में हमें भी कोई बड़े आंदोलन करने पड़ेंगे तो एक तारीक तय होगी एक दिन तय होगा और उसी तारीक और उसी दिन को सारे देश में एक साथ हमें वो काम करना है ये बात हमें हमेशा के लिए ध्यान रखनी है और ये बात अगर आपके ध्यान में आती है तो मैं मानता हूँ कि मेरे आज के इस व्याक्यान की सार्थक्ता होगी पुर्खों से हो गई, मैं इश्वर से प्रार्थना करूँगा, परम्पिता परमात्मा से प्रार्थना करूँगा, कि हर भारत स्वाविमानी भाई बहन को इतनी शक्ति और इतनी बुद्धी दे, और इतनी तहजस्विता दे, और इन सबसे जादा विवेक इतना दे, कि वो स सबी का बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत धन्यवाद.